हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं एम बल्डोदिया SIKAR CLC से Bio-Chem डीटीएस जो CLC का यूनिक कंसेप्ट है, आज उसका ट्वेंटी थर्ड एपिसोड में आपसे डिस्कस कर रहा हूं, जो इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट चैप्टर का है। यहाँ एनसीईआरटी से परफेक्टली क्वेश्चंस फ्रेम किए गए हैं, हर एक कॉन्सेप्ट और अप्रोच को इसमें लिया गया है। पेपर सॉल्व करने के बाद आपको डेफिनेटली ये लगेगा एनसीईआरटी की कनेक्टिविटी, इंफॉर्मेशन और लॉजिक्स को बहुत परफेक्टली इंक्लूड करने की कोशिश की गई है। तो आइए डिस्कस करते हैं question number one, which of the following is not a reason. यहाँ स्टूडेंट्स आपसे कह रहा है कि इनमें से कौन सा जो है वो रीजन नहीं है, किस बात का? While population growth decline as population approach the carrying capacity. तो देखिए, ये जैसे आप ये कह सकते हैं टाइम के साथ ये पॉपुलेशन का साइज है, और हम ये कह रहे हैं स्टूडेंट्स पॉपुलेशन का साइज बढ़ रहा था, लेकिन एक टाइम के बाद जाते जाते पॉपुलेशन का साइज आप ये कह रहे हैं वो जो है अब डिक्लाइन की तरफ जा रहा है। तो इस लॉग फेज के कंपेरेटिवली अब डिक्लाइन में जा रहा है। क्यों जा रहा है? क्योंकि यहाँ इस पॉपुलेशन ने कैरिंग कैपेसिटी को अप्रोच कर लिया है। तो जब कैरिंग कैपेसिटी को अप्रोच कर लिया है तो पॉपुलेशन जो है उस पॉपुलेशन का डिक्लाइन में जाना पॉसिबल है। अब आपसे ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा एक कारण नहीं है, जैसे ही जो समष्टि है या पॉपुलेशन है वो कैरिंग कैपेसिटी को अप्रोच करती है तो कैरिंग कैपेसिटी के आसपास होती है और उसकी जो ग्रोथ है वो कम होने लगती है। तो देखो कारण ये है कि रिसोर्सेज लिमिटेड हो गए हैं, तो इस केस में जलवायु प्रतिकूल बन जाती है। देखो क्लाइमेटिक फैक्टर का अनफेवरेबल होना पॉसिबल नहीं है, climate become unfavourable, climate unfavourable नहीं है। अगर क्लाइमेट अनफेवरेबल होता तो ये कैरिंग कैपेसिटी को अप्रोच कभी नहीं कर पाता। तो स्टूडेंट्स ये फर्स्ट ही आंसर यहाँ हो जाएगा। कंपटीशन रिसोर्सेज के लिए डेफिनेटली इंक्रीज होगा क्योंकि रिसोर्सेज कम होते जा रहे हैं। प्रेडेशन रेट भी डेफिनेटली ऑर्गेनिज्म की बढ़ेगी क्योंकि रिसोर्सेज कम है, नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म ज्यादा है, और डिजीज रेट इंक्रीज डेफिनेटली ये जो रेजिस्टेंट फैक्टर्स हैं ये इंक्रीज होते हैं, और जो पहली कंडीशन है वो यहाँ नहीं होगी। So students correct answer will be the first. Next, a stable community is can not characterised by, एक स्टेबल कम्युनिटी को किसके थ्रू करेक्टराइज आप नहीं कर सकते? तो देखिए least variable productivity year after year, ये एनसीईआरटी का रेफरेंस है, दे रखा है बहुत साफ। स्टेबल जो कम्युनिटी है उस स्टेबल कम्युनिटी में ईयर आफ्टर ईयर प्रोडक्टिविटी जो है वो मेंटेन रहेगी। रेजिस्टेंट टू एलियन और इन्वेजिव स्पीसीज, ये भी डेफिनेटली देखो स्टूडेंट्स करेक्टर होता है। Resistant to natural and manmade disturbances, ये भी करेक्टर होता है। Species richness with highly variable ecosystems, अब देखिए हाईली वेरिएबल इकोसिस्टम्स तो आ जाएंगे, लेकिन स्पीसीज रिचनेस जो है इस स्पीसीज रिचनेस को आप यहाँ रेफर नहीं कर पाएंगे। तो स्टूडेंट्स आपको दे रखा है कि एक स्थायी समुदाय जो है वो किसके द्वारा अभिलक्षित नहीं किया जा सकता। स्थायी समुदाय में जातीय प्रचुरता तो हो सकती है, लेकिन उच्चतम परिवर्तनशील पारितंत्र नहीं होगा। ये अब आपको लग रहा होगा इकोसिस्टम से है, लेकिन ये एग्जैक्टली एबायोटिक फैक्टर्स के साथ हम डिस्कस करते हैं, इसलिए करेक्ट आंसर इसका स्टूडेंट्स हो जाएगा फोर।
Next one, question number three, the red, green and brown algae that inhabited the sea from different distribution range in the water because of. तो देखिए ये कोई एक्वेटिक हैबिटेट है और इस एक्वेटिक हैबिटेट में अगर आप देखें तो आप ये कहते हैं बॉटम में रेड एल्गी की प्रेजेंस होगी और उसके बाद स्टूडेंट्स आप कहेंगे ब्राउन एल्गी जो फियोफाइसिन एल्गी हैं वो प्रेजेंट होंगे और उसके बाद आप कहेंगे जो ग्रीन एल्गी है उनकी प्रेजेंस होती है। हालांकि ऐसा नहीं है कि रेड एल्गी ऊपर प्रेजेंट नहीं हो सकते, डेफिनेटली रेड एल्गी की प्रेजेंस भी ऊपर स्टूडेंट्स हो सकती है। तो ये जो प्रेजेंस है, ये प्रेजेंस क्यों है? रेड एल्गी में आप जैसा जानते हैं आर फाइको एरिथ्रिन, जो फाइको एरिथ्रिन पिगमेंट है वो प्रेजेंट होता है और वो अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस और शॉर्टर वेवलेंथ को ट्रैप करने में कैपेबल होता है, इसलिए आप ये कह सकते हैं सीधा आंसर मैं कहूंगा क्रोमेटिक अडेप्टेशन यहाँ आ जाएगी। सार्वत्रिक वर्णक की उपस्थिति दे रखी है, यूनिवर्सल पिगमेंट, ये क्लोरोफिल है, क्लोरोफिल स्टूडेंट्स इसका रीजन कभी भी नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये एक तरीके से आपके पास जो है वो आंसर हो गया यहाँ chromatic adaptation. Second question number four, greater diversification of animal leads the result in. अगर डाइवर्सिफिकेशन ज्यादा हो गया, डाइवर्सिफिकेशन बढ़ गया तो क्या होगा? Least seasonal variations in environment, environment में सीजनल वेरिएशंस कम आएंगी। Most responsive and adaptive behaviour of the species, responsive और अडेप्टिव बिहेवियर डेफिनेटली बढ़ेगा। फिर आप कह रहे हैं stability of ecosystem alone, stability बढ़ेगी लेकिन अलोन दे दिया बच्चों तो इसको हम आंसर नहीं कह सकते, केवल पारितंत्र का स्थायित्व। और फिर लिखा है variations in functioning of ecosystem, variations नहीं आएंगी, लेस वेरिएबल हो जाएगा। तो यहाँ स्टूडेंट्स जो आंसर होगा वो आपका हो जाएगा most responsive and adaptive behaviour of the species. Second answer students correct answer होगा। Next one, efficient cellular activities and broad geographical distribution may be result of. अब एफिशिएंट सेलुलर एक्टिविटी है और जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन आपको कहा जा रहा है ब्रॉड है, तो ऐसा होने पर ये किसका रिजल्ट हो सकता है? ये स्टूडेंट्स होम्योस्टैटिक रेगुलेशन का रिजल्ट हो सकता है, रेस्पॉन्सिव बिहेवियर जो है उसका रिजल्ट भी हो सकता है। तो देखो दोनों में से आपको एक चूज करना है। वो कह रहा है एफिशिएंट सेलुलर एक्टिविटी और ब्रॉड जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन, ये होगा रिजल्ट होम्योस्टैटिक रेगुलेशन का, क्योंकि जो होम्योस्टैटिक रेगुलेटर्स होते हैं उनके टॉलरेंस की रेंज बच्चों जो है वो काफी ज्यादा होगी और टॉलरेंस की रेंज ज्यादा होने के साथ साथ उनका जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन भी बढ़ जाएगा। जो रेस्पॉन्सिव बिहेवियर इसकी बात की जा रही है तो रेस्पॉन्सिव बिहेवियर का कोई एफिशिएंट रेफरेंस आपको नहीं दे रखा है, तो यहां आंसर हो जाना चाहिए, जो फिफ्थ वन है उसका आंसर होगा students first. Next question number six, exponential growth leads competition between individual for limited resources. जो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है वो इंडिविजुअल के बीच लिमिटेड रिसोर्सेज के लिए स्टूडेंट्स क्या करता है, कंपटीशन को लीड करवा देता है। तो ये कह रहा है ऑल इंडिविजुअल्स will die, नहीं ऐसा नहीं होगा। All individuals will survive and reproduce, सब एक जैसे भी नहीं हो सकते। Fittest individual will survive and reproduce, ये डेफिनेटली स्टूडेंट्स आंसर होगा। सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट आप जानते हैं कॉन्सेप्ट होता है, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ योग्यतम व्यष्टियां जीवन यापन करेंगी तथा प्रजनित होंगी, survival of fittest. Next, Consider the following equation and choose the best explanation. तो स्टूडेंट्स आपको दे रखा है dn upon dt is equals to R N K minus N upon K, ये आप जानते हैं लॉजिस्टिक ग्रोथ के लिए कहा जाता है। अब इसमें कह रहा है कि यहाँ क्या पूछना चाह रहा है आपसे, इसमें आपको पूछना ये चाह रहा है consider the following equation and choose the best explanation of k minus n upon k, इसकी Best एक्सप्लेनेशन हमें चाहिए। तो ये जो k minus n upon k आपको दे रखा है बच्चों, ये एक तरीके से बायोटिक पोटेंशियल पर एनवायरमेंटल रेजिस्टेंस है। देखिए अगर आप एक्सपोनेंशियल ग्रोथ पढ़ते हैं तो वहां आप ये पढ़ते हैं dn upon dt is equals to R N, और इस पर k minus n upon k apply नहीं होता, मतलब ये अप्लाई नहीं होता, ये जैसे ही अप्लाई हुआ वैसे ही आप ये कह सकते हैं जो पॉपुलेशन का ग्रोथ है वो रुक गया है। तो how much resources still available in the population, definitely सही आंसर हो सकता है। आगे पढ़ लेते हैं, biotic potential of population is not too high, ये बायोटिक पोटेंशियल को नहीं बताता, ये एनवायरमेंटल रेजिस्टेंस को, मतलब एनवायरमेंटल रिसोर्सेज को बताता है। पॉपुलेशन साइज और डेंसिटी ये नहीं बताएगा स्टूडेंट्स, ये एग्जैक्ट नंबर होता है पॉपुलेशन के इंडिविजुअल्स का। Influence of environmental variations is negligible, ऐसा नहीं है एनवायरमेंटल वेरिएशंस का इन्फ्लुएंस आया तभी तो आप ये कह सकते हैं ये ग्रोथ कैसा हो जाएगा, सिग्मॉइड। तो सिग्मॉइड ग्रोथ स्टूडेंट्स ये आ जाएगा, और ये सिग्मॉइड ग्रोथ आना या कैरिंग कैपेसिटी की तरफ इसका जाना इस बात को इंडिकेट करता है कि कितने रिसोर्सेज अभी जो है वो बचे हुए हैं, मतलब लगभग आसपास आ गया है। तो फर्स्ट आंसर यहाँ क्वेश्चन नंबर सेवन का आपको देखने को मिलेगा। Clear? Next one, the geographical distribution of species to large extent determined by, तो किसके थ्रू डिटरमाइन किया जाता है? The levels of thermal tolerance, definitely temperature पर सबसे ज्यादा डिपेंड करता है। लेवल ऑफ इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस, उसका इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस क्या है इस पर डिपेंड नहीं करता। रेस्पॉन्स टुवर्ड बायोटिक कंपोनेंट, सिर्फ बायोटिक कंपोनेंट्स नहीं कह सकते बच्चों आप, एबायोटिक कंपोनेंट जो है उस पर ज्यादा डिपेंड करता है। लेवल ऑफ टेक्सोनॉमिक पोजीशन, अब टेक्सोनॉमिक पोजीशन पे भी डिपेंड नहीं करता कि उसकी टेक्सोनॉमिक पोजीशन क्या होगी। तो आप कहेंगे आंसर होगा first level of the thermal tolerance. Clear? Next one nine, many organism have evolved relatively constant internal environment that leads. वो कह रहा है बहुत सारी ऑर्गेनिज्म जो है वो रिलेटिवली कांस्टेंट इंटरनल एनवायरनमेंट जो है वो उनमें प्रेजेंट होता है। अनेक जीवों में तुलनात्मक रूप से नियत आंतरिक वातावरण विकसित कर लिया है। ठीक है, कांस्टेंट अगर एनवायरनमेंट विकसित कर लिया है तो मेटाबॉलिक और सेलुलर एफिशिएंसी को बढ़ाएगा बच्चों, एनवायरमेंटल इंटॉलरेंस नहीं, एनवायरमेंटल टॉलरेंस को बढ़ाएगा। फिटनेस ऑफ स्पीसीज डेफिनेटली इसको भी बढ़ाएगा। फर्स्ट और थर्ड दोनों हैं, इसलिए आपको आंसर हो जाएगा more than one options are correct, एक से अधिक विकल्प जो है वो सही है। Question number ten, match the column first with column second. देखो एक आपको दिया है स्टूडेंट्स एस्केपिंग इन टाइम, तो टाइम एस्केपिंग नेचर हम देख सकते हैं कहां मिलेगी आपको।
देखो टाइम एस्केपिंग कंडीशन अगर हम देखें तो एस्टिवेशन जो है वो भी टाइम एस्केप करता है। आगे पढ़ लेते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस माइग्रेशन की बात अगर आप करें तो देखो साइबेरियन बर्ड्स जो हैं वो लॉन्ग डिस्टेंस माइग्रेशन ही शो करते हैं। तो जो सेकंड है उसके साथ ई मैच कर रहा है, फर्स्ट के साथ E. Third regulation within limited range, limited range में अगर रेगुलेशन कर पा रहा है तो आप ये कहेंगे ये जो है वो स्टूडेंट्स क्या हो सकते हैं, regulation within a limited range, तो ये कॉन्फॉर्मर्स हो सकते हैं, ठीक है, या फिर इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड इसको आप कह सकते हैं, लिमिटेड रेंज में कर पा रहा है। उसके बाद कहा है adaptability for the use of water, water use के लिए अडेप्टेबिलिटी अगर आ गई तो ये इंसेक्ट्स के लिए आप कह सकते हैं जो मेटाबॉलिक वाटर यूज करते हैं। तो लास्ट फिफ्थ में स्टूडेंट्स आपके पास बी हो सकता है। अब देखो तीनों में बी है आपके पास, और ये मैं थोड़ा सा इसको हटा लेता हूं। आपके पास जो फर्स्ट है उसमें ए है, इसमें भी ए दे रखा है, इसमें भी ए दे रखा है, जहां जहां बी आपके पास है। तो सेकंड पे हम आते हैं long distance migration Siberian bird E, second में ई स्टूडेंट्स दो में दे रखा है, तो अब हमें थर्ड पे जाना पड़ेगा। थर्ड आप कह रहे हैं regulation, regulation within limited range, और regulation with limited range students जो है वो आप कहेंगे डी ह्यूमन और इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड, क्योंकि इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड में ही रेगुलेशन जो है वो लिमिटेड रेंज में होता है, तो ये डी सही लग रहा है, यहां भी थर्ड में डी है। फिर उसके बाद लेकिन यहां देखिए ये फर्स्ट में बी है ना, तो ये इसलिए इनकरेक्ट हो गया। तो अब करेक्ट आंसर हमारे पास डेफिनेटली आ जाएगा फर्स्ट, फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों, ठीक है। Next question number 11, which of which one a very important parameter chosen for assessing impact of the abiotic and biotic factor। वो कह रहा है बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर का जो इंपैक्ट है उसको चूज करने के लिए या उसका असेसमेंट जो है उसको देखने के लिए जो है वो कौन सा इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, तो आप कहेंगे intrinsic rate of natural increase, definitely आप ये कह सकते हैं। दूसरा exponential increase, logistic increase, carrying capacity of the environment. हमें देखिए बच्चों ये कहना चाह रहा है वो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म जो हैं, जो जीव हैं, उन जीवों पर जैविक तथा अजैविक कारकों के समष्टि वृद्धि पर प्रभाव हेतु अति महत्वपूर्ण मापदंड ये है प्राकृतिक वृद्धि की आंतरिक दर, मतलब आर जो है वो किसी समष्टि का क्या है ये आप कहेंगे, ठीक है। तो यहां आंसर हो जाएगा first. 12, which of the following adaptation, following or following adaptation is related to the supporting organism in low environmental temperature? तो देखिए लो एनवायरमेंटल टेम्परेचर में कौन सी सपोर्टिंग कंडीशन हो जाती है, आपने पढ़ा एलेन्स रूल, डेफिनेटली आप ये पढ़ चुके हैं कि शॉर्ट या जो स्मॉल साइज ऑर्गेनिज्म है, स्मॉल साइज ऑर्गेनिज्म जो है they are rarely found in the low temperature condition. तो यहाँ पहला ग्रेटर साइज दे दिया, डेफिनेटली ये सपोर्टिंग हुआ। शॉर्टर ईयर और लिम्स होते हैं, ये भी सपोर्टिंग हुआ। Thick layer of the fat blubber present होती है, ये भी सपोर्टिंग हुआ। तो स्टूडेंट्स यहाँ जो आंसर है क्वेश्चन नंबर 12 का, ये आंसर आपके पास होना चाहिए फोर्थ, ठीक है। Next Thirteen, which, uh, match the column A with column B. Column A को बी के साथ मैच कर रहे हैं। पहला फाइटोफेगस आपको कहा जा रहा है। फाइटोफेगस स्टूडेंट्स वो होते हैं जो प्लांट सेप पर फीड करते हैं। तो फाइटोफेगस ए के लिए मैं कह सकता हूं ये हो गया थर्ड। उसके बाद में बी डाइपोज आपको दे रखा है students, stage of the suspended development कह सकते हैं डाइपोज को, तो बी के लिए मैं लिख सकता हूं फर्स्ट। उसके बाद सी आपको दे रखा है होम्योस्टेसिस। होम्योस्टेसिस क्या है, तो आप कहेंगे maintenance of constant internal environment, तो इसके लिए फोर्थ हो गया। और लास्ट लिखा है एस्टिवेशन। एस्टिवेशन भी स्टूडेंट्स आप कह सकते हैं अवॉइड समर रिलेटेड प्रॉब्लम्स, तो ये सेकंड हो गया। तो इस तरीके से थ्री और वन वाला रेफरेंस आप यहां से देख सकते हैं। अगर थ्री और वन वाला मैच यहां स्टूडेंट्स नहीं कर रहा है, सबसे पहले फाइटोफेगस के लिए तो आपके पास होगा फीडिंग ऑन प्लांट सेप, तो ए जो है उस ए में आपके पास ऑप्शन होना चाहिए, रेफरेंस होना चाहिए थर्ड। तो ये देखिए सेकंड ऑप्शन में ए में थर्ड रेफरेंस है, फोर्थ में भी थर्ड है, तो बी पे चेक कर लेते हैं। डाइपोज, डाइपोज में आपको दे रखा है सेकंड और यहां डाइपोज में आपको दे रखा है फर्स्ट, तो स्टूडेंट्स थर्टींथ जो है उसका करेक्ट आंसर आपके पास हो जाएगा second. Clear, second answer will be the correct answer. Next fourteen, tree dwelling animal species are associated with. Tree dwelling है, इसका मतलब ट्री पे रहते हैं, आप जानते हैं ट्री डोमिनेटेड फॉरेस्ट, तो ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो है वो स्टूडेंट्स इसका क्या हो जाएगा answer. Next, next one, question number 15, the characteristic of the stable human population is. Stable human population का कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या होगा? तो देखिए स्टेबल ह्यूमन पॉपुलेशन जब होती है तो पिरामिड जो होगा उस पिरामिड में कंडीशन आपको ये मिलेगी कि जो प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव इंडिविजुअल्स हैं इनका स्टूडेंट्स नंबर करीब करीब एक जैसा होगा, लगभग समान होगा। ये पिरामिड कुछ इस तरीके से बनेंगे, ठीक है। ये प्री रिप्रोडक्टिव और ये आपके ही रिप्रोडक्टिव इंडिविजुअल्स, तो ये ऑप्शन आपके पास है almost same number of the pre reproductive and reproductive individuals, जिसमें पॉपुलेशन जो है वो क्या हो जाएगी, स्टेबल, ठीक है। तो third answer students correct answer होगा। 16, conformers are inactive in adverse conditions. Conformers inactive conditions में, सॉरी एडवर्स कंडीशंस में इनएक्टिव हो जाते हैं, तो ये इनएक्टिव क्यों होते हैं बच्चों? आपसे पूछा गया इनएक्टिव होने का कारण क्या है? इनेबिलिटी टू मूव, नहीं ऐसा नहीं है। Inability to digest the properly, inability to maintain the homeostasis. Definitely उनमें एडवर्स कंडीशंस में इनएक्टिव हो जाने का कारण यही होता है कि उनमें होम्योस्टेटिक कंडीशन जो है वो मेंटेन करने की कैपेबिलिटी नहीं होती। तो स्टूडेंट्स करेक्ट आंसर हो जाएगा third. Next question number 17, body compensate Low oxygen availability at high altitude. Body जो है वो लो ऑक्सीजन अवेलेबिलिटी को हाई एल्टीट्यूड पर कंपनसेट करती है, increasing RBC, definitely RBC increase करते हुए। फिर लिखा है decreasing binding affinity of haemoglobin, ये भी सही बात है। Increasing binding affinity of haemoglobin, ये बिल्कुल गलत बात है। इंक्रीजिंग ब्रीदिंग रेट, ये सही है स्टूडेंट्स। डिक्रीजिंग ब्रीदिंग रेट, ये गलत है। तो आपको दे रखा है उसमें से देखिए फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ, फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ जिस ऑप्शन में है स्टूडेंट्स, ये फोर्थ ऑप्शन है। I think fourth option इसका जो है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 17 जो है उसमें आप करेक्ट आंसर होगा fourth. Next one 18, find out the correct option, आपको सही ऑप्शन चूज करना है। Mammals of colder climatic zone generally have shorter ear and limbs to maintain heat loss, ठीक बात है, सही लिखा है। <coughs> Sorry, all organisms have behavioral adaptation that allow them to respond quickly to a stressful situation. देखिए सारे ऑर्गेनिज्म बिहेवियरल एडेप्टेशन नहीं रखते और बिहेवियरल एडेप्टेशन से क्विक रेस्पॉन्स नहीं दिया जा सकता। तो स्टूडेंट्स ये सेकंड स्टेटमेंट गलत हो गया। सभी जीवों में तनावपूर्ण परिस्थितियों में तात्कालिक अनुक्रिया करने के लिए व्यवहारिक अनुकूलन होते हैं, नहीं ऐसा नहीं है। कार्यिकी अनुकूलन अगर हो तो हो सकता है। Some organisms possess behavioral adaptation which allow them migrating temporarily to a less stressful situation. कुछ जीव व्यवहारिक अनुकूलन धारण करते हैं जो इन्हें कम दबावपूर्ण वाली स्थितियों में अस्थायी प्रवास हेतु अनुमति देते हैं। <coughs> सॉरी, तो ये डेफिनेटली आप ये कह सकते हैं कुछ ऑर्गेनिज्म को स्ट्रेसफुल कंडीशंस में जो है वो स्टूडेंट्स अलाउ किया जाता है कि वो क्या करें, कम दबाव वाली स्थितियों में चली जाएं, तो ये सही हुआ। फोर्थ है, अकशेरुकी तथा मछलियों समुद्र में अधिक गहराई में उच्च दाब का सामना करने के लिए जैव रासायनिक अनुकूलन पाए जाते हैं, डेफिनेटली बायोकेमिकल एडेप्टेशन पाए जाते हैं, ये एनसीईआरटी की लाइन है। तो हमारे पास एक सेकंड गलत हुआ, तो इसका मतलब फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ, फर्स्ट सेकंड और सॉरी फर्स्ट थर्ड और फोर्थ ये करेक्ट होने चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर स्टूडेंट्स होना चाहिए third. Clear? Next question number 19, biochemical adaptations are seen in organisms living in the great depth of the ocean to face crushing pressure. Definitely physiological adaptation और बायोकेमिकल एडेप्टेशन उनमें होंगे। Allen's rule explain about the mammals living in the colder climate. Definitely colder climatic region में रहने वाले ऑर्गेनिज्म को ही एक्सप्लेन करता है। Altitude sickness is caused because of the body not getting enough oxygen due to the atmospheric pressure at high altitude. Low atmospheric pressure बिल्कुल सही बात है। अधिक ऊंचाई पर वातावरणीय दबाव के कारण शरीर को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिल पाती। फिर लिखा है desert lizard lack behavioural mean to manage their body temperature. Students desert lizard में तो बिहेवियरल मीन प्रेजेंट होता है, नियमन की कमी होती है। यहां लिखा है desert lizard lack behavioural mean, मरुस्थलीय छिपकलियों में शरीर तापमान के नियमन की कमी होती है। डेफिनेटली आप ये कह सकते हैं बिहेवियरल मीन वो लैक नहीं करती। तो सही विकल्प का चुनाव अगर हम करें तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड हमारे पास सही हो जाएगा और फोर्थ जो है वो यहाँ इनकरेक्ट रेफरेंस हो जाएगा। तो ये हुआ स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 19। उसके बाद देखिए नेक्स्ट Question 20, a high density of population in area can lead, किसी एक पर्टिकुलर एरिया में पॉपुलेशन डेंसिटी हाई होगी, जैसे ए टाइप के इंडिविजुअल स्टूडेंट्स बहुत सारे हो गए, तो ऑब्वियस है हाई डेंसिटी होने के कारण उनमें इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन के आने की पॉसिबिलिटी मैक्सिमम होंगी, अंतर्जातीय स्पर्धा सबसे ज्यादा आने की पॉसिबिलिटी स्टूडेंट्स बढ़ जाएँगी। तो क्वेश्चन नंबर 20 करेक्ट आंसर आपका हो गया first. Next, study the shape of the age of pyramid and find out the growth status of the population. तो देखिए कभी भी ग्रोथ स्टेटस आपको पता करना हो तो टॉप टू बॉटम मिला लें, जैसा हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ से आपको क्या मिल रहा है, देखिए इसमें आपको ऊपर भी कम मिल रहा है, मतलब पोस्ट रिप्रोडक्टिव जो इंडिविजुअल्स हैं उनका नंबर भी कम है और प्री रिप्रोडक्टिव का नंबर भी कम है, तो ऑब्वियस है ये डिक्लाइन में जा रहा है। तो यहाँ मैं ये कह सकता हूँ स्टूडेंट्स ये डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन है। एक्सपेंडिंग में आपको पता है ट्रायंगुलर आता है, जो स्टेबल है उसमें बेल शेप आता है, लेकिन यहाँ जो आ रहा है वो अर्न शेप आ रहा है, तो ये होगा डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन, घटती हुई समष्टि। Next 22, which one can fix sun's radiant energy to make food from simple inorganic material? Simple inorganic material से कौन फूड मटेरियल जो है वो क्या कर सकता है, सिंथेसाइज कर सकता है। तो देखो green sulphur bacteria, purple sulphur bacteria दोनों कर पाते हैं, आपने पढ़ा है। कीमोसिंथेट्स जरूरी नहीं है कीमोसिंथेसिस जो हो, हाँ कीमो ऑटोट्रोप्स यहाँ लिखा होता तो ये स्टूडेंट सही हो जाता, तो ये इनकरेक्ट हो गया। प्लांट्स डेफिनेटली करते हैं, तो first third and fourth, first third and fourth आप देखिए इसमें फोर्थ ऑप्शन जो है वो स्टूडेंट्स करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next one 23, match the following. देखिए म्यूचुअलिज्म दे रखा है बच्चों, म्यूचुअलिज्म, कॉमनसेलिज्म। तो देखिए सबसे पहले ऑर्किड ऑफरिस और बी म्यूचुअलिज्म, तो ए में मैं 5 देख लेता हूं, ठीक है। और मुझे देखो एक अच्छी बात इस ऑप्शन में ये दिखाई दे रही है कि ए में 5 एक ही ऑप्शन में है, तो इनको मैच कर लीजिए आप। बी जो है उसमें 4 है, commensalism, epiphyte on mango branch, बिल्कुल ठीक है। तो स्टूडेंट्स करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ वन, ठीक है। Next question number 24, the incorrect statement. Forest, grassland, desert and the oceans are the terrestrial ecosystem. Forest, grassland, desert and ocean, ocean लिख के दे दिया और टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम कह रहा है, गलत बात है। Pond, lake, wetland, river and estuary are the aquatic ecosystem, student सही बात है। Crop field and aquarium are the man made ecosystem, सही बात है। Coral reefs are highly productive ecosystem, ये सही बात है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें पूछा था, ऑब्वियस है यहाँ स्टूडेंट्स 24 का जो आंसर है वो हो जाना चाहिए first, 24 first answer, clear. Next 25, consider the following graph, choose the incorrect description. Incorrect description आपको चूज करनी है। देखो बच्चों एक कैट आपको दे रखा है और शुरू से लेके लास्ट तक ये मेंटेन कर रही है, तो इसको आप सीधा सीधा सा कह सकते हैं रेगुलेटर। लेकिन ये जो डेजर्ट लिजार्ड है आपको पता है बिहेवियरल मेंटेनेंस में, इसको आप कह सकते हैं पार्शियल रेगुलेटर।
पार्शियल रेगुलेटर, ठीक है। अब देखो कह रहा है A represent a homeostatic regulator, बिल्कुल रिप्रेजेंट कर रहा है। फिर कह रहा है ए ताप नियमन को दर्शाता है क्योंकि यह नियमन परास में आंतरिक ताप को बनाए रखता है, बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है B try to maintain homeostasis through behavioural mean, बिल्कुल डेजर्ट लिजार्ड ऐसा करता है। फिर कह रहा है B if it bask in sun maintain body temperature at constant and appear as the complete homeostatic, ये संभव नहीं है, ये पार्शियल रेगुलेटर है इसलिए कंप्लीट होम्योस्टेसिस नहीं हो सकता। स्टूडेंट्स करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Fourth. Clear. Next one question number 26, देखिए यहां कह रहा है the temporary movement of organism from less hospitable area to more hospitable area, अधिक खराब परिस्थितियों से, दबाव वाली परिस्थिति से ऑर्गेनिज्म जो है वो लेस हॉस्पिटेबल एरिया में से मोर हॉस्पिटेबल एरिया में जा रहा है, तो ये क्या है? Definitely response to abiotic factors है स्टूडेंट्स। जेनेटिकली फिक्स्ड एडेप्टेशंस नहीं, जेनेटिकली फिक्स्ड एडेप्टेशन के लिए ये रिस्पॉन्स करने की जरूरत नहीं पड़ी। इंटरनल फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन भी ये नहीं है। Maintenance of internal environment at constant, ये होम्योस्टेसिस है। तो स्टूडेंट्स यहाँ 26 जो है उसमें करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा फर्स्ट, फर्स्ट आंसर परफेक्ट हो जाएगा। Clear. Next one, mycorrhizal association of roots of the higher plants and fungi is the symbiotic association but not categorized under. ये देखो म्यूचुअलिज्म, प्रोटोकॉपरेशन, सिम्बायोसिस और आपको दे रखा है ऑब्लिगेट एसोसिएशन। तो वो कह रहा है कवक मूल उच्च पादपों की मूलों तथा कवकों के मध्य सहजीवी संबंध है, लेकिन किसमें कैटेगराइज नहीं किया जा सकता। अब देखो स्टूडेंट्स म्यूचुअलिज्म एक कह रहा है, एक सिम्बायोसिस कह रहा है, एक प्रोटोकॉपरेशन कह रहा है, ठीक है ना। तो प्रोटोकॉपरेशन में क्या होता है कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ बेनिफिटेड कंडीशन में रहती है, ठीक। अब म्यूचुअल एसोसिएशन या म्यूचुअलिज्म है तो ऑब्लिगेट एसोसिएशन उसमें हो जाता है, आपको पता है ऑब्लिगेट कंडीशन होती है। तो प्रोटोकॉपरेशन में इसको कैटेगराइज नहीं किया जा सकता क्योंकि प्रोटोकॉपरेशन जो होता है वो नॉन ऑब्लिगेटरी रिलेशनशिप होता है, इसलिए प्रोटोकॉपरेशन में इसको कैटेगराइज नहीं किया जा सकता। इसको कैटेगराइज किया जा सकता है सिम्बायोटिक एसोसिएशन जो म्यूचुअल है, प्राक सहयोगिता इसका आंसर नहीं होगा, सॉरी प्राक सहयोगिता नहीं हो सकता, इसलिए इसका आंसर थर्ड ही होगा। Next one 28, a flowering plant offer reward to pollinators. एक फ्लावरिंग प्लांट जो है वो पॉलिनेटर्स को रिवार्ड ऑफर करता है directly and indirectly as protective and reproductive reward. तो प्रोटेक्टिव रिवार्ड आपको पता है सेफ एग लेइंग स्पेस होती है बच्चों, इकोलॉजी और एम्ब्रियोलॉजी दोनों में दे रखा है सेफ एग लेइंग स्पेस, ये स्टूडेंट्स रिवार्ड है, ठीक है। इसके बाद आपको दे रखा है पॉसिबली it will be, क्या होगा? म्यूचुअल एसोसिएशन ऑफ बोथ हो सकता है, ऑलवेज नॉन ऑब्लिगेटरी एसोसिएशन नहीं, ऐसा नहीं है। पैरासिटिज्म, तो देखो वो कह रहा है कि एक पुष्पीय पादप परागकर्ताओं को प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष पारितोषिक प्रदत्त करता है, जैसे कि सुरक्षा और जननिक पारितोषिक। तो ये क्या हो सकता है? ये डेफिनेटली स्टूडेंट्स जो है वो म्यूचुअल एसोसिएशन हो सकता है, दोनों का म्यूचुअल एसोसिएशन होगा। पैरासिटिज्म कभी नहीं हो सकता, कॉमनसेलिज्म कभी नहीं हो सकता। तो आपका आंसर जो है वो हो जाएगा फर्स्ट।
Next 29, consider the following, absorption of water and minerals. Absorption of water and minerals दे रखा है, तो कौन एब्जॉर्ब कर सकता है स्टूडेंट्स? यहाँ हमें पूछा गया है which option concern with the fungi during mycorrhizal association. तो फंजाई क्या क्या करता है? डेफिनेटली एब्जॉर्प्शन करता है, ऑब्टेनिंग एन कंटेनिंग कंपाउंड्स करता है, provide line of defence to host. Students host के लिए डिफेंस लाइन वो एग्जैक्टली करेगा, एन टू फिक्सेशन नहीं करता है, ये एंडोमाइकोराइजा हो सकता है, प्रोडक्शन एनर्जी यील्ड कार्बोहाइड्रेट्स ये बिल्कुल नहीं करेगा। तो इस केस में आपको 29 में जो दे रखा है उसमें देखो ए बी और सी जो है वो रेलिवेंट मुझे यहाँ दिखाई दे रहे हैं। तो 29 में आप कह सकते हैं ए बी सी रेलिवेंट दिखाई दे रहे हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ देख लेते हैं, आपसे पूछा है which of option concern with the fungi during mycorrhizal association. तो फंजाई से कौन सा कोरिलेट करता है? ऊर्जा लब्धि युक्त कार्बोहाइड्रेट्स का उत्पादन। फंजाई ऊर्जा लब्धि युक्त कार्बोहाइड्रेट्स का उत्पादन नहीं करेगा, ठीक है। तो ये देखिए क्या होगा, ए होगा, बी होगा, सी होगा और एक ई होगा। तो ए बी सी और ई, ये स्टूडेंट्स फोर्थ आंसर यहां करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next one 30, some species produce a small number of large size offsprings. Small number of large size offsprings के स्पीसीज इनको स्टूडेंट्स कहते हैं आप, ठीक है। While some other produce large number of small size offsprings, इसको आप आर स्पीसीज कहते हैं, के और आर। फर्स्ट चैप्टर में जो इकोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर है उसमें लाइफ हिस्ट्री वेरिएशंस में आपको लिख के दिया है, ठीक है। तो अब आपको कह रहा है it is due to evolutionary process towards most efficient reproductive strategy. बिल्कुल सही बात है। कुछ एक organism small size offsprings produce करती है, लार्ज नंबर होता है। कुछ एक organism large size offsprings produce करती है, स्मॉल आप ये कह सकते हैं उनका जो है वो नंबर होता है। तो ये क्यों होता है? क्योंकि वो सर्वाधिक दक्ष जननिक रणनीति जो है वो अपने उद्विकासीय प्रक्रम में अपनाना चाहती हैं। तो क्वेश्चन नंबर 30 का आंसर बच्चों हो जाएगा first. Clear. Next one, a biotic community consist with, biotic community किससे बनी हुई हो सकती है? तो प्रोड्यूसर्स डेफिनेटली होंगे, सेकेंडरी प्रोड्यूसर्स हो सकते हैं, डिकम्पोजर्स हो सकते हैं। फिर कह रहा है all living components except acellular form, तो ये ज्यादा सही आंसर है। एसेलुलर फॉर्म को बायोटिक कंपोनेंट में प्लेस नहीं किया गया, और आपको पता है एसेलुलर फॉर्म में स्टूडेंट्स वायरसेज हैं, विरोइड्स हैं, और आप कह सकते हैं क्या है, प्रियॉन्स हैं, ठीक है। तो इनके अलावा फोर्थ आंसर हो जाएगा, इन तीनों के अलावा बेटर आंसर क्या है यहाँ, फोर्थ। तो स्टूडेंट्स ये आपका हुआ क्वेश्चन नंबर 31। उसके बाद question number 32, parasites emphasize on the reproductive potential while anatomical and morphological features are greatly simplified. तो देखो पैरासाइट दो टाइप के होते हैं, एक एक्टो और दूसरा एंडो। अब उसको कह रहा है कि आपको कि एक पैरासाइट है जिसके एनाटॉमिकल और मॉर्फोलॉजिकल जो फीचर्स हैं वो ग्रेटली सिंप्लीफाइड हैं। अब ग्रेटली सिंप्लीफाइड हैं तो आप ये कह सकते हैं कौन से टाइप का पैरासाइट वहां होना चाहिए, उसको एंडो पैरासाइट होना चाहिए, क्योंकि एक्टो पैरासाइट में मॉर्फोलॉजिकल कॉम्प्लेक्सिटी ज्यादा होती है। तो आपका आंसर हो जाएगा एंडो पैरासाइट, ये students first answer. Next, cattle egret feeding on the blood sucking parasite grazing cattle. तो देखो ये कोई ग्रेजिंग कैटल है और इस ग्रेजिंग कैटल को हम ए मान लेते हैं। इस पर कैटल एग्रेट जो है वो आप ये कह रहे हैं फीड कर रहा है इन क्लोज एसोसिएशन। तो एनसीईआरटी में देखो क्या दे रखा है, एनसीईआरटी में दे रखा है कि जो कैटल एग्रेट है उसके आसपास जो, जो ग्रेजिंग कैटल है उसके आसपास कैटल एग्रेट फ्लाई करता है और वो जो वहां से इंसेक्ट्स को निकालती है उनको वो प्रीडेट कर लेता है। तो एक तरीके से कॉमन सेलिज्म है। लेकिन आप ध्यान रखें यहाँ कह रहा है उस कैटल एग्रेट जो है वो ब्लड सकिंग पैरासाइट्स पे फीड कर रहा है। तो इस एग्रेट को ये क्या, क्या बेनिफिट करवा रहा है, freedom from parasites. Freedom from parasites जो है वो ये फीडिंग करवा रहा है स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से आप यहां कहेंगे कि ये जो फ्रीडम फ्रॉम पैरासाइट मिला इससे इन दोनों के बीच ये प्रोटो कोऑपरेशन एसोसिएशन हो जाएगा। तो जो 33 है बच्चों उसका करेक्ट आंसर आपके पास होगा 3। Next 3 4, Gosse competitive exclusion principle states two closely related species competing for same resources cannot coexist indefinitely. ठीक है, तो वो कह रहे हैं कि गौसे का जो अपवर्जन नियम है वो ये कहता है कि दो निकट संबंधी जातियां अनंत समय के लिए, लंबे समय तक स्थायी नहीं रह सकती। एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ये, इसको थोड़ा मॉडिफाई यहाँ किया गया है। रिसोर्सेज आर लिमिटेड, डेफिनेटली जब रिसोर्सेज आर लिमिटेड होंगे, abundance of resources is there and the competitive interference takes place. देखिए अबंडेंस ऑफ रिसोर्सेज है, वहां संसाधनों की प्रचुरता हो तथा बाधा स्पर्धा हो, तो बाधा स्पर्धा हो और संसाधनों की प्रचुरता हो तो बच्चों लंबे टाइम तक उनका सर्वाइवल वहां पॉसिबल है। फिर कह रहा है species from similar taxonomic class, देखिए सिमिलर टैक्सोनॉमिक क्लास का कोई लेना देना यहाँ नहीं है। और लास्ट लिखा resources are unlimited and competitive release takes place, release आप कर दोगे तो फिर तो सर्वाइवल की पॉसिबिलिटी बनी हुई है। तो रिसोर्सेज जब लिमिटेड होते हैं तभी ऐसा होगा। 34 1 35 select irrelevant option about pond ecosystem. तो देखो एक पॉन्ड इकोसिस्टम यहाँ पूछ लिया गया आपसे। कुछ बेसिक क्वेश्चन जो है वो इकोसिस्टम्स के, इकोसिस्टम से भी हैं जो बिल्कुल बेसिक हैं। डिकम्पोजर में बैक्टीरिया, फंजाई और फ्लैजिलेट्स होंगे, ठीक है। कंज्यूमर्स में free swimming and bottom dwelling zooplanktons होंगे। प्रोड्यूसर्स में फाइटोप्लैंक्टन, एल्गी, सबमर्ज्ड प्लांट्स होंगे। और सेकेंडरी प्रोड्यूसर में एल्गी, सम फाइटोप्लैंक्टन्स। देखो सेकेंडरी प्रोड्यूसर नहीं हो सकते, ये सो है वो प्राइमरी प्रोड्यूसर ही होंगे। सेकेंडरी प्रोड्यूसर इनमें सिर्फ जूप्लैंक्टन होता है। और आपको बच्चों पता होना चाहिए ऑल कंज्यूमर्स जो हैं, all consumers are secondary producer. सभी कंज्यूमर जो हैं वो कैसे हैं, वो सेकेंडरी प्रोड्यूसर हैं। सारे कंज्यूमर सेकेंडरी प्रोड्यूसर होंगे। तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा, आपको पूछा इररेलेवेंट ऑप्शन, तो 35 जो है बच्चों, इस 35 में इररेलेवेंट ऑप्शन आपके पास हो गया फोर्थ वन। क्लियर। नेक्स्ट, Three six, in which of the following there is detrimental interaction. तो डेट्रीमेंटल का मतलब है हानिकारक, जिसमें नुकसान होता हो। तो म्यूचुअलिज्म में तो देखिए दोनों प्लस प्लस होते हैं, कंपटीशन में दोनों माइनस होते हैं, प्रोटोकॉपरेशन में प्लस प्लस और इसमें जीरो एंड प्लस, तो ये कंप्लीट डेट्रीमेंटल होता है। करेक्ट आंसर स्टूडेंट्स हो जाएगा third. Next one, which of the following is most appropriately defined. कौन सा सबसे सही तरीके से इसमें डिफाइन किया गया है? ये कह रहा है host is an organism which provide food to another organism. Host जो है वो एक ऑर्गेनिज्म है जो किसी दूसरे जीव को भोजन प्रदान करता है, आप कह तो सकते हैं ये। फिर कह रहा है amensalism is a relationship in which one species is benefited where the other is the unaffected. Benefited amensalism में होता नहीं है, गलत हो गया। Predator is an organism that catch and kill the other organism. ये डेफिनेटली स्टूडेंट्स प्रीडेशन की डेफिनेशन को बता रहा है। प्रीडेशन में देखिए काउंट किया जाता है caught, caught, kill and eat, caught, kill and eat, ठीक है। तो यहां कह रहा है parasite is an organism which always lives inside, तो ऑलवेज अंदर की तरफ नहीं होगा। Host is an organism which provide food to another organism, तो होस्ट जो है वो दूसरे ऑर्गेनिज्म को फूड प्रोवाइड करता है, लेकिन जरूरी नहीं है ना ये पैरासाइटिक रिलेशनशिप में ही ऐसा कहा जाएगा। होस्ट जो है वो न्यूट्रिशन के बजाय अकोमोडेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हो सकता है, इसलिए पहला आंसर नहीं होगा, करेक्टली डिफाइंड होगा यहाँ students third. Clear? Next one three eight, select the wrong statement about CAM plants. तो क्रूसिलेशन एसिड मेटाबॉलिक प्लांट है, they are adapted to minimum loss of water, सही बात है। They are succulent plant, succulent xerophytes ही होते हैं बच्चों ये। Stomata open in night, day time इनके स्टोमेटा क्लोज रहते हैं because of the high temperature. और ये लिखा है they are similar to C three plants, definitely ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, they are not similar to C three plants. हाँ आप ये कह सकते हैं <coughs> सी फोर प्लांट के सिमिलर साइकिल उनमें प्रेजेंट होती है। तो ये हुआ three eight. Three nine, match the column first and column second. Hypersaline lagoon दे रखा है स्टूडेंट्स, और हाइपरसेलाइन लेगून में आप ये कह सकते हैं कंटेन अबाउट हंड्रेड परसेंट सैलिनिटी, ठीक है ना। हाइपरसेलाइन दे रखा है। अब देखो यहाँ पीपीटी के बजाय जो है ना वो कंसंट्रेशन आपको दे दी, तो कंसंट्रेशन अगर परसेंटेज में दी है तब भी आप ये कह सकते हैं हाइपरसेलाइन में इतनी लिमिट हो सकती है। Fresh water contain less than five percent of salinity, marine water contain thirty to thirty five. तो ये बिल्कुल सही रेफरेंस यहाँ दे रखे हैं। और उसके साथ साथ मेराइन वाटर में जो है वो आर्की बैक्टीरिया सर्वाइव कर सकता है, जो हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर को भी स्टूडेंट्स क्या कर सकता है, टॉलरेट कर सकता है। तो यहाँ देखो ए जो है उसके लिए फर्स्ट, बी के लिए सेकंड, सी के लिए थर्ड एंड फोर, सी के लिए थर्ड एंड फोर। तो यहाँ स्टूडेंट्स करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री।
Next, natality is the characteristic of population. Natality is the characteristic of population, which means natality क्या है? नेटलिटी बच्चों बर्थ रेट है। Natality is basically the birth rate. और देखो ये कह रहा है the few number of individual present unit area is given time, नहीं फ्यू नंबर आप नहीं कह पाएंगे। The increase in the number of individuals, देखिए बर्थ रेट है तो इंक्रीज की बात आ गई, ये होना चाहिए। The increase in the number of individual in population per individual given environmental conditions during fixed time, देखो ये पर कैपिटा रेफरेंसेस में लिखा है तो यही आंसर होना चाहिए। आगे हम पढ़ लेते हैं। Loss of the individuals, loss mortality होता है। The movement of the individuals, आपको कह रहा है मूवमेंट आउट, ये एमिग्रेशन होता है। तो बच्चों डेफिनेटली यहाँ जो है वो 40 में करेक्ट आंसर होना चाहिए आपका second. Clear? Next one 41, members of a population can interbreed and produce fertile offspring, ठीक बात है। फिर लिखा है share a common gene pool, सही करेक्टर है। शेयर और compete for the similar resources, ये भी सही है स्टूडेंट्स। यहाँ आंसर हो जाएगा four, fourth one will be the correct answer. The organism which are tolerant of a wide range of the temperature, wide range of temperature को जो टॉलरेट कर सकती हैं स्टूडेंट्स, जैसा हमने एक स्केल डिस्कस किया था, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से मान लीजिए फिफ्टी डिग्री सेंटीग्रेड तक को टॉलरेट कर रही है, ये वाइड रेंज टॉलरेंस है। और इसको आप कहेंगे बच्चों यूरी थर्मल, सिर्फ टेम्परेचर की बात यहाँ की जा रही है। अगर यहाँ टेम्परेचर हटा के सिर्फ टॉलरेंस की बात की जाती तो यूरी थर्मल के साथ साथ स्टेनो थर्मल भी आंसर हो सकता था, सॉरी यूरी हेलाइन भी आंसर हो सकता था, जो नहीं दिया गया। ये दोनों नैरो रेंज को टॉलरेट करते हैं। Next one 42 three, small animals like shrew and humming birds are, shrew और हमिंग बर्ड्स जो है वो क्या है? तो देखो ये कह रहा है श्रू और हमिंग बर्ड्स जो हैं वो रेयरली फाउंड होते हैं in polar region, since small animals have, आप कहेंगे larger surface area relative to their volume, तो इसमें तो लार्जर आना चाहिए और इसमें वो कह रहा है rarely found in polar region, फिर कह रहा है larger surface area relative to their volume and tend to lose the heat very fast, ठीक है, वेरी फास्ट, तो ये वेरी फास्ट हो गया। फिर इसके बाद में कह रहा है when it is cold outside then they have to expend much energy to generate body heat. तो अब इस उसमें स्टूडेंट्स देखिए रेयरली फाउंड होना चाहिए, उसके बाद लार्जर, उसके बाद में वेरी फास्ट, तो ये फोर्थ आंसर स्टूडेंट्स इसमें क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है, आप वहां से देखें। Four four, plants growing near sea shore will usually have xerophytic characters. जो प्लांट्स सी शोर के आसपास, मतलब जहां आप ये कह सकते हैं कोस्टल एरियाज हैं उनके आसपास ग्रो करते हैं, जहां सॉल्टी सॉइल कंडीशंस हैं, तो वहां क्या होगा, उन प्लांट्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या होगा, light available to plant is not sufficient. देखिए टेरेस्ट्रियल हैबिटेट के प्लांट कह दिया जा सकता है इनको। आप जानते हैं लाइट सिर्फ जो है वो डेप्थ के एक्वेटिक प्लांट और जो bottom dwelling organism dense forest में होती हैं उन्हीं के लिए स्टूडेंट्स लिमिटिंग फैक्टर होता है। The plenty of water in the soil, नहीं students, there is too high.
Concentration of salt for the plant absorb sufficient water from the soil. तो वो कह रहा है पादपों के लिए लवणों की सांद्रता अत्यधिक होने के कारण ये मृदा से पर्याप्त जल अवशोषण नहीं कर पाते। तो इनके लिए ये 44 जो है स्टूडेंट्स, इसके लिए करेक्ट आंसर आपके पास हो जाएगा third, 44 third. Clear. Next 45, substances produced by Calotropis. आपको पता है कैलोट्रोपिस जो है ये अपने प्रीडेटर से बचने के लिए ग्लाइकोसाइडिक सब्सटेंसेज स्टूडेंट्स क्या करता है, प्रोड्यूस करता है, कार्डिक ग्लाइकोसाइडिक, और इसका आंसर हो जाएगा second. Next one, some species of the insect and frog are critically coloured, camouflaged आपको स्टूडेंट्स दे रखा है। तो ये क्या करती हैं स्टूडेंट्स, मिमिक्री करती हैं। जैसे सम एनिमल्स आर पॉइजनस, वो कह रहा है, कुछ स्टेटमेंट्स लिखे हैं और अबाव एडेप्टेशंस अगेंस्ट, तो कुछ कीट तथा मेंढक प्रजातियां गुप्त रूप से छद्मावरण दर्शाती हैं, ये प्रीडेटर के अगेंस्ट दर्शाता है। कुछ विषैले होते हैं, पॉइजनस होता है, ये भी हो सकता है प्रीडेटर के लिए। मोनार्क बटरफ्लाई हाईली डिस्ट्रबल्स, ये भी डेफिनेटली प्रीडेटर के लिए होता है। तो इनमें से कौन सी एक्टिविटी के लिए, प्रीडेशन के लिए, इन तीनों का रेफरेंस पूछा है। अगर पहले की मैं बात करता तो मिमिक्री हो जाती, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स 46 जो है आपके पास, उसका आंसर होगा आपका first. Next 47, the following graph depicts change into two population A and B of the herbivores in grassy field, a possible reason for the changes that. तो ग्राफ आपको दे रखा है बच्चों। अब इस ग्राफ को देखो, हम जब देख रहे हैं तो हमें ये कह रहा है, कुछ इंटरप्रिटेशन दे रखी है। तो आप यहाँ देखिए, ये ए यहाँ से शुरू हुआ और ऊपर की तरफ चला गया, इसका मतलब ए सक्सेसफुली स्टेब्लिश्ड है। बी ऊपर से शुरू हुआ और नीचे आ गया, इसका मतलब बी जो है वो डिक्लाइन में है। तो स्टूडेंट स्टेटमेंट पढ़ लीजिए, ये कह रहा है समष्टि ए बी का शिकार के रूप में अतिदोहन कर रही है, ए बी का अतिदोहन कर रही है शिकार के रूप में। अगर प्रे प्रीडेटर रिलेशनशिप होता ना तो ये जिगजैग चलता बेसिकली, इसका जो ग्राफ था वो जिगजैग होना चाहिए था इस केस में। फिर आपको दे रखा है समष्टि बी समष्टि ए की तुलना में सफलतम स्थापित है, समष्टि बी समष्टि ए की तुलना में सफलतम स्थापित है, ठीक है, नहीं है ऐसा। समष्टि बी तो आप देखो ना बच्चों, समष्टि बी जो है वो तो नीचे आ गई, सफलतम स्थापित तो ए है। फिर दे रखा है पॉपुलेशन, इसको पढ़ लेता हूं मैं, population A produce more offspring than B, A में ज्यादा ऑफस्प्रिंग्स, डेफिनेटली ज्यादा ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस हुई हैं, इसलिए आप ये कह सकते हैं ये ऊपर की तरफ ग्राफ इसका गया है। Both population in the habitat increase, दोनों इंक्रीज नहीं हुई, बी डिक्रीज हुई है। तो स्टूडेंट्स यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड। एग्जाम में ये क्वेश्चन आया हुआ है ग्राफ, मैंने इसमें चेंज कर दिया थोड़ा सा, जिससे आप जो है वो उस पर अपनी अप्रोच प्रॉपर कर सको। Behavioural adaptation to environment in desert lizard are, desert lizard के लिए जो बिहेवियरल एडेप्टेशन एनवायरनमेंट में वो क्या है, बोरोइंग सॉइल करती है, losing heat during high temperature, high temperature में हीट लूज नहीं करती वो, active during morning and evening, morning और इवनिंग में आप ये कह सकते हैं एक्टिव हो सकती है, क्योंकि देखो स्टूडेंट्स मॉर्निंग इवनिंग का जो कंसेप्ट है वो सीधा सीधा सा टेम्परेचर के कारण है। और एक लिखा है insulating body due to thick fatty dermis, ये कैरेक्टर उसमें बच्चों नहीं होता है। तो आपके पास जो 48 है उसमें आप कहेंगे फर्स्ट और थर्ड ही सही आंसर हो जाएंगे, फर्स्ट एंड थर्ड, इससे आंसर आ जाएगा आपका first. Clear? Next one 49, the population size of a bird decrease from 660 to 645। तो इसको मतलब है delta N upon N delta T हम पढ़ते हैं बच्चों, एन डेल्टा टी। और ये कह रहा है if the per capita birth rate of this population was 0.125 earlier, what is the death rate. तो डेथ रेट क्या है, तो चेंज ये हुआ, मतलब 15 जो थे वो चेंज हुआ 660, ठीक है। तो एक समष्टि का आकार एक वर्ष में 660 से 645 तक घट जाता है। जन्म दर पूर्व में ये थी, तो मृत्यु दर क्या है, तो जन्म दर से तो लेना देना नहीं है, मृत्यु दर आपको निकालनी है। तो इसमें मृत्यु दर की अगर आप बात करें तो ये स्टूडेंट्स डेटा आ जाएगा आपके पास 0.02। तो करेक्ट आंसर जो है वो यहाँ स्टूडेंट्स होगा 4। क्लियर? नेक्स्ट 50, क्वेश्चन नंबर 50 जो है पॉपुलेशन कैरिंग कैपेसिटीज। पॉपुलेशन की कैरिंग कैपेसिटी क्या है? देखिए किसी भी पॉपुलेशन को जो एनवायरनमेंट सपोर्ट करता है उसकी कैरिंग कैपेसिटी के फॉर्म में आता है। आप कहेंगे number of individuals in a population नहीं, reached a population carrying capacity reached when the number of death exceed the number of birth नहीं, न मृत्यु के दर से जन्म दर अधिक होने पर सीमांत हो जाती है। देखो जन्म दर तो सदैव अधिक ही होती है। इनवर्सली अफेक्टेड आर मैक्स नहीं। The population size that can be supported by available resources for the species within the habitat, ये सही बात है। मतलब किसी भी एक पॉपुलेशन के रेफरेंस में उसकी कैरिंग कैपेसिटी क्या होगी, उसके आवास में उपस्थित जो जाति है उसका समष्टि आकार जो उपलब्ध संसाधनों द्वारा समर्थित है, मतलब जो संसाधन है उसको मैक्सिमम वो सपोर्ट कर रहे हैं। तो यहाँ स्टूडेंट्स जो क्वेश्चन नंबर 50 है उसका आंसर हो जाना चाहिए 4। क्लियर? नेक्स्ट, हाँ जी स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 51, consider the following. आपको कंसिडर ये करना है। लेस कॉम्प्लेक्स लाइफ साइकिल दे रखा है, जनरलाइजेशन दे रखा है, emphasised on the reproductive potential. जो पैरासाइट्स होते हैं एक्टो हो चाहे एंडो हो दोनों ही ऐसा करते हैं, लेकिन जो कम जटिल जीवन चक्र है, सामान्यकरण है, ये आप कह सकते हैं एक्टोपैरासाइट का कैरेक्टर हो सकता है। Presence of adhesive and sucking organs, तो ये कैरेक्टराइज कर रहा है डेफिनेटली बाह्य परजीवी ये जो एक्टोपैरासाइट्स होते हैं वो स्टूडेंट्स ये रिप्रेजेंट करते हैं। Next one, gross generalisation about competition is not entirely true. Gross generalisation जो कंपटीशन के बारे में, मतलब कंपटीशन के बारे में जो सामान्य अवधारणा है वो सही नहीं है। अब क्यों सही नहीं है? क्योंकि ग्रोस जनरलाइजेशन ये कहता है कि जो सुपीरियर होगा वो सुपीरियर ऑलवेज इंफीरियर को क्या कर देगा, एलिमिनेट कर देगा। जो इंफीरियर होगा उसको बाहर जाना पड़ेगा। एक वो कहता है कि क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज के बीच ही कंपटीशन होता है, लेकिन हमें देखो फ्लेमिंगो का एग्जाम्पल दे रखा है, जो विजिटर फ्लेमिंगो है और वो फिशेज है, क्योंकि वहां जू प्लैंकटन उन दोनों का कॉमन फूड मटेरियल है, तो रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। तो ग्रोस जनरलाइजेशन पूरी तरीके से सही नहीं है। क्यों नहीं है? इसमें कौन सा ऐसा स्टेटमेंट लिखा है, inferior eliminate by the superior.
देखो स्टेटमेंट ही गलत हो गया students. Inferior eliminate the super, sorry, inferior eliminate by superior सही हो गया, इंफीरियर को सुपीरियर एलिमिनेट कर देता है, तो इस केस में तो ग्रोस जनरलाइजेशन सही हो जाता है। Competition, competitive exclusion universal truth, देखो यूनिवर्सल ट्रूथ कभी नहीं हो सकता। और एक आपको दे रखा है species evolve the promote coexistence, वो इसीलिए सही नहीं है क्योंकि स्पीसीज ने जो है वो को एग्जिस्टेंस या साथ साथ रहने को जो सह अस्तित्व है उसको विकसित कर लिया है। तो यहाँ स्टूडेंट्स करेक्ट आंसर होगा आपका थर्ड, जिसमें हम कह रहे हैं प्रजातियां सह उद्विकास हेतु उद्विकसित हो गई हैं। Feeding efficiency of one species might be increased even in the presence of other species. एक स्पीसीज की जो फीडिंग एफिशिएंसी है वो बढ़नी चाहिए दूसरे की प्रेजेंस में, तो कॉम्पिटिटिव रिलीज कह रहा है। अब कॉम्पिटिटिव रिलीज में तो दूसरी स्पीसीज को हटा दिया जाता है, जबकि यहाँ कह रहा है प्रेजेंट है, नहीं हो सकता। इंटरफेरेंस कंपटीशन, जो कंपटीशन है उस केस में फीडिंग एफिशिएंसी डिक्रीज होनी चाहिए। Dissimilar requirement of resources, definitely जब रिक्वायरमेंट ही सिमिलर नहीं है तो आप ये कह सकते हैं फीडिंग एफिशिएंसी इस केस में क्या हो सकती है, बढ़ सकती है। तो बच्चों करेक्ट आंसर हो जाएगा third. Next five four, fitness of one species significantly lower in the presence of other species. तो ये फिटनेस किसको कहा गया है, ये आपसे पूछा गया है। एक प्रजाति की उत्तरजीविता दूसरी प्रजाति की प्रेजेंस में कम हो जाती है। बच्चों यहाँ फिटनेस जो है वो इंडिकेट करता है बायोटिक पोटेंशियल या जैविक विभव को, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा second. Next, choose the most important factor about population dynamics in newly colonised habitat. एक न्यूली कॉलोनाइज्ड हैबिटेट में जो है वो आपको क्या करना है, वो कह रहा है मोस्ट इंपोर्टेंट जो फैक्टर है वो आपको चूज करना है। तो देखिए न्यूली कॉलोनाइज्ड हैबिटेट में स्टूडेंट्स जो बर्थ रेट होगी वो अल्टीमेटली लोअर होगी, तो वहां इमिग्रेशन के बजाय एमिग्रेशन के बजाय इमिग्रेशन जो आई है वो डेफिनेटली ज्यादा सिग्निफिकेंट और यूजफुल होगा। यहां लिखा इमिग्रेशन कंट्रीब्यूट मोर सिग्निफिकेंटली, तो आंसर हो जाएगा सेकंड। क्लियर? नेक्स्ट वन फाइव सिक्स, इसमें स्टूडेंट्स आपसे पूछा है in above diagram which marked area represent the biome with following features. क्या क्या पूछा है? लंबे वृक्ष, टॉल ट्री, नुकीली पत्तियां, मोटी अधिचर्म और वर्षण में बर्फबारी का होना। तो टेम्परेट में भी कुछ हो सकते हैं, लेकिन ट्री, लॉन्ग ट्री आपसे पूछा है और ये पूछा है आपसे निडल लाइक लीफ, तो स्टूडेंट्स ये कॉनिफर्स में तो डेफिनेटली होगा। आगे अगर हम बात करें ऑप्शन के हिसाब से ए और बी दे रखा है, बी देखो ग्रासलैंड, बी में बिल्कुल नहीं हो सकता, यहां भी बी आ गया, ई और एफ, एफ में बिल्कुल नहीं हो सकता, तो ई, केवल ई, यहां फोर्थ आंसर जो है वो स्टूडेंट्स करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next one five seven, choose the incorrect statement in reference of population growth. Population growth के रेफरेंस में आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। Environmental resistance operate to slow down S growth after log phase, ठीक बात है बच्चों, देखो ये लॉग फेज के बाद में स्लो डाउन हो जाती है।
ये देखिए, ये लॉग फेज था, लैग लॉग और स्टेशनरी, तो लॉग फेज के बाद स्लो डाउन हो जाती है क्योंकि एनवायरमेंट की कैरिंग कैपेसिटी को ये अप्रोच कर जाती है, सही लिखा है। Exponential phase of J shape curve is rapid, definitely rapid होगा और लंबी अवधि का होता है। Positive acceleration occur after log phase, देखिए लॉग के बाद पॉजिटिव एक्सेलरेशन नहीं आता, लॉग के बाद आप कह सकते हैं नेगेटिव एक्सेलरेशन आता है। तो जो करेक्ट आंसर होगा वो बच्चों यहां हो जाएगा third. Clear. Next five eight, predator helps in maintaining species diversity in community. Predator जो है वो स्पीसीज डाइवर्सिटी को हेल्प करने में हेल्प करता है। एज ऑलवेज कीस्टोन स्पीसीज, जरूरी नहीं है ऑलवेज कीस्टोन स्पीसीज हो। आर ऑलवेज कार्निवोर्स, ये भी जरूरी नहीं है। Reduce competition among competing prey species, definitely वो जो प्रे स्पीसीज है उनमें आपस में कंपटीशन के बढ़ने को इसलिए रोकता है क्योंकि वो खुद जो है वो उनका भक्षण करता रहता है, उनको खाता रहता है। तो जो 58 है बच्चों उसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाना चाहिए third. Clear. Next one 59, which statement is incorrect? Resources need not to be limiting for competition. Competition के लिए रिसोर्सेज का वो कह रहा है लिमिटिंग होना जरूरी नहीं है। इनकरेक्ट पूछा है आपसे। कौन सा कथन असत्य है? प्रतिस्पर्धा के लिए संसाधन सीमित होना आवश्यक नहीं है, संसाधन सीमित होंगे तो प्रतिस्पर्धा आएगी। In interference competition feeding efficiency of one species is reduced because of the inhibitory presence of other, सही है ये भी, ठीक है। फिर लिखा related species can compete for resources, definitely related species resources के लिए कॉम्पीट कर सकती हैं। फिर लिखा है inter specific competition is a potent force in organic evolution, तो ये भी सही है। तो देखो resources need not be limiting, limiting होने चाहिए, अगर लिमिटिंग होंगे रिसोर्सेज तभी कंपटीशन आएगा। तो यहाँ 59 में बच्चों आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा first. Clear. 60, assume that you have been studying a population of water cormorants, the age of the pond. After 10 years of the observation, you notice that the population has remained steady. तो देखो पॉपुलेशन स्टेबल रहती है, पॉपुलेशन में कोई चेंज नहीं आया, तो इसमें सर्वाधिक उपयुक्त व्याख्या क्या हो सकती, क्यों नहीं पॉपुलेशन चेंज हुई? देखो ये कह रहा है जन्म दर तथा मृत्यु दर दोनों समान दर से बढ़ रही है, पॉसिबल नहीं होता, जन्म दर हमेशा ही ज्यादा होती है। तालाब शुष्क हो रहा होता है, अगर ड्राई हो रहा होता, पॉन्ड ड्राई हो रहा होता बच्चों, तो डेफिनेटली पॉपुलेशन कम हो जाती। तालाब की वहन क्षमता सीमांत अवस्था तक पहुंच चुकी है, ये बिल्कुल सही रेफरेंस है। और लिखा है nutrient levels in pond are fluctuating, fluctuating अगर होता तो चेंज उसमें आता रहता। तो यहां जो करेक्ट आंसर आपके पास होगा वो बच्चों हो जाएगा third. Clear. Many zooplankton species in lake and ponds are known do enter diapause. Diapause में ये एंटर कर जाता है, तो डाइपोज अपने आप में किसको रिप्रेजेंट करता है? डाइपोज आप ये कह सकते हैं अपने आप में रिप्रेजेंट करता है सस्पेंशन को। आपको पता है इसमें मेटाबॉलिक सस्पेंशन जो है उसको इंडिकेट किया जाता है।
चूज द रॉन्ग स्टेटमेंट, यहां भी रॉन्ग स्टेटमेंट आपसे पूछ लिया गया। Natality and immigration increase the population density, natality और इमिग्रेशन पॉपुलेशन डेंसिटी को इंक्रीज करते हैं। Mortality and emigration decrease the population density, ये भी सही है। Adverse conditions does not affect the population density, विपरीत परिस्थितियां जनसंख्या घनत्व को प्रभावित नहीं करती, ये प्रभावित करती हैं, इसलिए ये स्टूडेंट्स इनकरेक्ट या गलत हो गया। Food available and predation pressure affect population density, ये भी डेफिनेटली अफेक्ट करता है, तो हाँ गलत स्टेटमेंट थर्ड है जो करेक्ट आंसर हो गया। Small animals like shrew and hummingbirds are absent in polar regions. Since small animals have a large surface area relative to their volume, these animals are not adapted to these environment due to, क्यों नहीं है? Absence of the metabolism. Metabolism require more energy. देखिए ज्यादा एनर्जी, एनर्जी एक क्वेश्चन पहले भी मैं ऐसा डिस्कस कर चुका हूं जिसमें आपको पता है कि मेटाबॉलिक एनर्जी का एक्सपेंडिचर जो है वो इनका ज्यादा होता है, इसलिए जो है वो इनकी प्रेजेंस यहाँ पॉसिबल नहीं है। So students metabolism require more energy. फिर लिखा है जेनेटिकली फिक्स्ड एडेप्टेशन के लिए और बिकम पार्शियल रेगुलेटरी नहीं है। सेकंड आंसर इसमें परफेक्ट आंसर हो जाएगा। The correct expression of the initial growth of the population in both type of growth form population. समष्टि के दोनों वृद्धि प्रारूप में समष्टि की प्रारंभिक वृद्धि की उपयुक्त व्याख्या है। देखो प्रारंभिक वृद्धि जो है ना किसी भी समष्टि की बच्चों जो होगी वो होगी लैग फेज की ग्रोथ। ये देखिए लैग फेज। अब लैग के लिए सबसे उपयुक्त व्याख्या क्या है? The biotic potential of population is less, definitely कम ही होता है। Population is adapted to habitat, ये भी आप कह सकते हैं एडेप्टेड है लेकिन उतनी एडेप्टेड नहीं है, क्योंकि एडेप्टेड होती तो आ, आप कह सकते हैं ग्रोथ ज्यादा होती। Population initially not completely adapted, ये भी सही बात है कि पॉपुलेशन जो है ना वो कंप्लीटली एडेप्टेड हैबिटेट के लिए नहीं है। अब लास्ट दे रखा है पॉपुलेशन फुल्ली एडेप्टेड, तो देखो बिल्कुल नहीं है। फुल्ली एडेप्टेड होती तो इनिशियल ग्रोथ स्लो नहीं होती। ये लैग स्लो क्यों होती है इसका परफेक्ट रीजन हमारे से जानना चाह रहा है। जैविक विभव कम है, देखो जैविक विभव तो यहां जाके इसका बहुत ज्यादा हो जाएगा, इसका मतलब है कम तो नहीं है, बस वो जो पॉपुलेशन उस एनवायरमेंट के लिए सुटेबल नहीं है। तो फर्स्ट और फोर्थ को रिजेक्ट कर दिया। अब देखिए समष्टि आवास के प्रति अनुकूलित है, अगर अनुकूलित होती तो ग्रोथ रेट बहुत ज्यादा होती, तो इसका मतलब समष्टि आवास के प्रति पूर्णतः अनुकूलित नहीं है। तो यहाँ third answer students correct answer हो जाएगा। Camouflage in important mechanism where, camouflage क्या है? Predator are never cryptically coloured for the easy capture of their prey. Predators are never cryptically, मतलब प्रीडेटर्स के बजाय यहाँ प्रे के लिए स्टूडेंट्स कहा गया, जो प्रे है वो आपको पता है क्रिप्टिक कलर अपीयरेंस शो करता है। फिर लिखा है prey species are cryptically coloured to avoid to avoid being detected easily by the predators, ये सही है। शिकार जातियां परभक्षी के पहचाने जाने से बचने हेतु गुप्त रूप से प्रदर्शित होती हैं। फिर लिखा है prey Produce some poisonous chemicals in their surrounding to protect themselves from predator, नहीं। और लास्ट लिखा है predator evolved some physiological adaptation to reach the prey present in some fresh habitat. परभक्षी प्रतिकूल आवासों में अपने शिकार तक पहुँचने के लिए कुछ कार्य की अनुकूलनों का विकास कर लेता है। तो ये तो परभक्षी के फेवर में हो गया, प्रीडेटर के फेवर में, जबकि ये प्रीडेटर से बचने का डिफेंस मैकेनिज्म है। तो यहाँ स्टूडेंट्स आंसर हो जाएगा prey species cryptically coloured to avoid being detected easily by the predators. Second correct answer होगा। Next one, in deep water hydrothermal vents archaebacteria are survive on 100 degree centigrade due to, क्यों सर्वाइव कर जाते हैं? By increasing branch lipid chain in the plasma membrane, ये सही बात है, जिससे एक्सटेंसिबिलिटी इसमें स्टूडेंट्स आती है। और आर्कीबैक्टीरिया के लिए आपने पढ़ा होगा monolipid layer instead of the bilipid layer present होती है, यही सही आंसर हो जाएगा, कमी नहीं होगी ब्रांचिंग में। फिर कह रहा है फॉर्मेशन ऑफ हेटेरोपॉलीमर बॉन्ड नहीं, और कोशिका भित्ति की अनुपस्थिति, कोशिका भित्ति की उपस्थिति होती है। तो फर्स्ट आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Six seven, conformers are inactive in adverse conditions. Conformers जो है वो इनएक्टिव कंडीशंस में या एडवर्स कंडीशंस में इनएक्टिव क्यों हो जाते हैं? तो वो कह रहा है इनेबिलिटी टू मेंटेन होम्योस्टेसिस। ये स्टूडेंट सिमिलर क्वेश्चन जो है वो आपको मिल गया है। Three, next, major conduit of energy transfer in successive trophic level. Successive trophic level में मेजर एनर्जी कॉन्ड्यूट क्या है, एनर्जी ट्रांसफर करने का मेन सोर्स क्या है? तो देखो primary producer, primary consumer, secondary consumer, हर एक ट्रॉफिक लेवल पर सक्सेसिवली एनर्जी ट्रांसफर करने का जो मोड है वो होता है students predation. The predation is the main conduit of energy transfer. Clear? Next one, if a population growing exponentially double in size in three years, the rate of intrinsic rate will be, वो कह रहा है तीन साल में डबल हो जाती है, थ्री इयर्स में, कोई एक टाइम ड्यूरेशन आपको दे रखा है। तो वो देखो क्या कह रहा है कि ये रेट ऑफ इंट्रिंसिक इंक्रीज क्या होगी, more than its ordinary reproductive rate. Definitely ordinary reproductive rate से ज्यादा होगी तभी आप ये कह सकते हैं उसके डबल होने की पॉसिबिलिटी है। चलो आगे पढ़ लेते हैं। जीरो, ये कभी नहीं हो सकती, पढ़ना ही नहीं है। Less than its ordinary rate, ordinary rate से कम होने पर डबल नहीं हो सकती। Highest because mortality is constant. वो कह रहा है ग्रोथ रेट हाईएस्ट होगी बट क्यों मोर्टेलिटी कांस्टेंट है इसलिए हाई होगी, ये कोई परफेक्ट रीजन नहीं हुआ। तो आपका आंसर यहां हो जाएगा बच्चों first. Next, thermoregulation, thermoregulation, osmolarity regulation in blood, maximum rate of protein synthesis, higher breathing rate, beta oxidation. ये पूछ रहा है आपसे how many are not directly concerned with the maintenance of constant internal environment by organism. तो देखिए कांस्टेंट इंटरनल एनवायरनमेंट से कितने डायरेक्टली कंसर्न नहीं है ये पूछा है। तो देखो ये कंसर्न है, ऑस्मोलरिटी कंसर्न है, प्रोटीन सिंथेसिस कंसर्न नहीं है, high breathing rate to compensate low CO2 नहीं बेटा, लो O2, ये ध्यान रखना है आपको, तो ये भी कंसर्न नहीं है। बीटा ऑक्सीडेशन ऑफ फैट आप कह सकते हैं ये भी कंसर्न नहीं है। तो आपके पास यहाँ जो है वो हो जाएगा टू। तो जो सेवेंटी है बच्चों, वो सेवेंटी में आपका आंसर होना चाहिए टू या थ्री, मैं एक बार फिर देख लेता हूं। ताप नियमन, रक्त में परासरण नियमन, ये दोनों होंगे। वो कह रहा है how many are not directly concern with, हाँ तो दो ही कंसर्न है, तीन कंसर्न नहीं है, तो आंसर हो जाएगा थ्री, कितने कंसर्न नहीं है। ये हो गया, बीटा ऑक्सीडेशन वाला हो गया और मैक्सिमम प्रोटीन सिंथेसिस हो गया, सही है। थर्ड आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। Seven one, population that has relatively low R value will most likely, R value अगर कम है तो क्या होगा, have large clutch size with relatively small offsprings, बिल्कुल। Be found in environment that are highly variable, नहीं ऐसा नहीं है। Have an early age of early age of the first reproduction and a short generation time, short generation time हो सकता है, लेकिन वो कह रहा है early age of the first reproduction. फिर कह रहा है produce fewer offsprings with more competitive capabilities, fewer offsprings produce करेगा। तो स्टूडेंट्स जो 71 आपके पास है तो 71 में अधिक स्पर्धिक क्षमताओं युक्त कुछ संततियां उत्पन्न करता है। A population that has relatively R value, low R value, अगर हाई आर वैल्यू होती तब तो ये आंसर हो जाता, तो लो आर वैल्यू है तो इसका मतलब फ्यूअर ऑफस्प्रिंग्स ही प्रोड्यूस करेगा। यहां करेक्ट आंसर हो गया आपका fourth. Change in the population size equation with prolonged exponential phase can be converted into logistic growth equation by multiplying. वो कह रहा है निरंतर चरघातांक की अवस्था की समष्टि आकार समीकरण को इनमें किसके द्वारा गुणा किए जाने पर संभार हो सकता है। तो देखो k minus N upon K से अगर आप मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये लॉजिस्टिक हो जाता है, जबकि आप जानते हैं d N upon d T is equals to R N, ये जो है वो क्या है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ। तो k minus N upon K as the environmental resistance. यहाँ सेकंड आंसर जो है स्टूडेंट्स 72 में वो आपका करेक्ट आंसर होना चाहिए, second. Next seven three, pollination in Ophrys a Mediterranean orchid occurs by. तो पॉलिनेशन कैसे होता है, क्लिप मैकेनिज्म के थ्रू नहीं। अब आपके पास ये दिक्कत है कि clip mechanism, trap door mechanism और ये क्या होंगी, तो आपको ये पता है कि वो जो है वो म्यूचुअलिज्म है और म्यूचुअलिज्म में शूडो कॉपुलेशन का वो एग्जांपल है। तो बहुत साफ बच्चों मेंशन कर रखा है शूडो कॉपुलेशन। 73 का करेक्ट आंसर होना चाहिए third. Seven four, the size of population in habit is the status of population in the habitat, बिल्कुल बताती है एनसीईआरटी की लाइन है। Always increase biotic potential of the population, देखिए साइज ये बताती है कि बायोटिक पोटेंशियल इंक्रीज हुआ है। The reflection of environmental resistance, environmental resistance का रिफ्लेक्शन भी बता सकती है। लेकिन यहां एक दिक्कत मुझे ये लग रही है, समष्टि का सदैव बढ़ा हुआ जैविक विभव, जरूरी नहीं है सदैव बढ़ा हुआ जैविक विभव ही बताए। तो आपको ए और जो सी दे रखा है वो तो परफेक्टली यहाँ क्या है स्टूडेंट्स, सही है, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा second A and C.
A biologist studied the population of rat in an area. He found that average natality was 250. तो 250 नेटलिटी थी, ठीक है। उसके बाद वो कह रहा है इमिग्रेशन 20 एंड एमिग्रेशन 30, तो इमिग्रेशन 20 इसमें ऐड कर देते हैं और एमिग्रेशन कितना है 30, मॉर्टेलिटी 240 है और ये 30 है, तो ये दोनों ही 270 हो रहे हैं बच्चों। इसका मतलब the net increase will be the zero. तो 75 में आंसर हो गया आपका 4। Field experiment on the rocky sea coast of the Scotland where larger barnacle Balanops dominates intertidal area and remove the smaller barnacle Chthamalus. This happened due to, ये क्यों हुआ? बहुत साफ है स्टूडेंट्स, प्रतिस्पर्धा या कंपटीशन के कारण ऐसा हुआ है। तो यहाँ आपका आंसर हो जाएगा सेकंड, जो सेवन सिक्स है उसमें आपका करेक्ट आंसर है सेकंड। उसके बाद seven eight, seven seven sorry, Some desert beetles can survive on the metabolic water without ever drinking liquid water. Choose the correct about it. वो कह रहा है produce as water in the organisms they eat. वो उन जीवों को खाते हैं जो जल उत्पन्न करते हैं, नहीं गलत बात है। They absorb water from the air along with the respiratory oxygen, नहीं। फिर कह रहा है they break down product of the respiratory substrate is water. हाँ स्टूडेंट्स, अगर एरोबिक ऑक्सीडेशन होता है तो आपको पता है एरोबिक ऑक्सीडेशन में जो प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट के फॉर्म में वाटर रिलीज होता है। तो जो इंसेक्ट्स हैं they do not rely on the external source of water because they use the metabolic water. तो ये क्वेश्चन कई तरीके से आपको कई जगह मिल जाएगा, अलग-अलग एग्जाम्स में भी ऐसे क्वेश्चंस आए हैं, इसको हमने जो है वो बहुत अच्छे तरीके से मॉडिफाई करके यहाँ फ्रेम किया है। Seven eight, altitude sickness which include nausea, fatigue and heart palpitation occurs due to, तो आप कहेंगे low atmospheric pressure at high altitude. High altitude पे लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होने के कारण ऐसा हो जाता है। फिर देखिए seven nine, which of the following is categorized as the parasite in true sense. Parasite आप किसको कहेंगे? वो कह रहा है परिवर्धनशील मानव भ्रूण। देखिए जो आपको पता है यहाँ ह्यूमन फीटस होता है उसको पैरासाइट नहीं माना जाता है। The female Anopheles bite, देखिए ये भी नहीं माना जाता है mosquito. Head lice is living on the human skull and well laying eggs in the human hair, इसको डेफिनेटली स्टूडेंट्स पैरासाइट माना जाएगा। और लास्ट वाला जो है वो स्टूडेंट्स ब्रूड पैरासिटिज्म है। तो यहाँ ट्रू सेंस में आप कह रहे हैं जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, third. Clear. Next one seven nine, when certain exotic species are introduced into geographical area they become invasive. तो एक्सोटिक स्पीसीज जब इंट्रोड्यूस करवाई जाती हैं तो किसी भी एरिया में वो बहुत तेजी से क्यों फैल जाती हैं? इसका बेसिक रीजन बच्चों ये होता है कि वहां उनका जो नेचुरल प्रीडेटर है, आप कहेंगे जो उनका नेचुरल प्रीडेटर है, ये नेचुरल प्रीडेटर वहां क्या होता है, एब्सेंट। नेचुरल प्रीडेटर की एब्सेंस होने के कारण स्टूडेंट्स ऐसा होता है। They have high reproductive rate, हो सकता है, पॉसिबल है, लेकिन कारण क्या है, दे प्रोड्यूस केमिकल इनहिबिटेंट नहीं, there is no competition, the invaded land does not have its natural predator. तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा fourth one. Clear? Next, which of the following is not an example of physiological adaptation? कौन सा फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन का एग्जांपल नहीं है? Lizard bask in sun and absorb heat, आपको पता है ये बिहेवियरल रेफरेंस है स्टूडेंट्स। और बाकी जो आपको दे रखे हैं ये altitude sickness, regulation, human body और कंगारू में मूत्र सांद्रण, कंसंट्रेट यूरिन, यूरिन इन कंगारू। तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा first. Clear? Eight two, vertical distribution of different species under influence of light occupied at the different level. इसको स्ट्रेटिफिकेशन स्टूडेंट्स आप कहते हैं। वो जैसे वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है ना, जैसे आपको देखो ये किसी फॉरेस्ट एरिया में दे रखा है, तो इकोसिस्टम में भी ये दे रखा है। हम लाइट के इन्फ्लुएंस में इसको आपसे डिस्कस करते हैं। तो ये जो है वो क्या है, स्ट्रेटिफिकेशन या स्तरण। The monarch butterfly is highly distasteful to its predator because of the special chemical <clears throat> present in its body due to the butterfly acquire this chemical. ये कहाँ से एक्वायर करती है, तो अपनी कैटरपिलर स्टेज में स्टूडेंट्स ये करती है ऐसा। Uh, during its caterpillar stage by the feeding on poisonous weeds. ये बिल्कुल इंफॉर्मेटिव रेफरेंस है। सेकंड आंसर यहाँ जो है 83 में वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। 84, 84 students, ability of an environment to support a population is called as. तो एनवायरमेंट पॉपुलेशन को सपोर्ट कर रहा है, तो एनवायरमेंट की जो कैपेबिलिटी है उसको आप क्या कहेंगे, कैरिंग कैपेसिटी। ठीक है। Next, in growth pattern 1 minus N upon K is, ये देखो एग्जाम में आ चुका है, 1 माइनस एन अपॉन के जो है ये स्टूडेंट्स आपसे पूछा गया, ये एनवायरमेंटल रेजिस्टेंस ही होगा जिसको आप लिखते हैं के माइनस एन अपॉन के, और ये जो है इसका वैल्यू 1 लिख दिया गया। अब एन बाई के कितना होगा तब जाके ये जीरो हो जाएगा, ऐसा एग्जाम में पूछा गया था। तो जो एट फाइव है, एट फाइव में आप देखिए एनवायरमेंटल रेजिस्टेंस की ही आपसे बात की गई है, थर्ड आंसर हो जाएगा। Next, age structure of population influence population growth because younger female have more offsprings than the older female. Definitely ये सही हो सकता है, लेकिन वो कह रहा है कि पॉपुलेशन में जो है वो एज स्ट्रक्चर कैसे इन्फ्लुएंस करती है। Different age groups have different reproductive capabilities, ये भी सही बात है। The in more individuals that are immature the slower population will grow, ये भी ठीक बात है, इमेच्योर अगर कम होंगे। A shorter generation time results in the slower population growth. Shorter generation time होगा तो पॉपुलेशन ग्रोथ क्या हो जाएगी स्टूडेंट्स, फास्ट हो जाएगी। अब आपसे एग्जैक्टली इसमें रीजन जानना चाह रहा है वो कि एक समष्टि की आयु संरचना समष्टि वृद्धि को प्रभावित करती है, क्यों करती है? क्योंकि डिफरेंट एज ग्रुप्स जो हैं उन डिफरेंट एज ग्रुप्स की डिफरेंट रिप्रोडक्टिव कैपेबिलिटीज होती हैं। ठीक है, तो आप ये कह सकते हैं इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2।
87 competition is most severe because between two closely related species growing in the different niche. देखिए डिफरेंट निके में है तो कंपटीशन होने की पॉसिबिलिटी नहीं है। Closely related species growing in the same habitat, ये डेफिनेटली यहाँ कंपटीशन होने की सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी है। डिस्टेंटली रिलेटेड, दूरस्थ, growing in the same habitat, अब सेम हैबिटेट में ग्रो कर रही है लेकिन वो आप कह रहे हैं डिस्टेंटली रिलेटेड है, तो ऑब्वियस है उनमें रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट क्वाइट सिमिलर होने के बजाय कम सिमिलर होगी, तो सेकंड ज्यादा इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा है। Distantly related species growing in the different niches तो बिल्कुल नहीं होगा फोर्थ। तो देखो यहाँ करेक्ट आंसर जो है वो बच्चों सेकंड ही हो जाएगा। 87 में आपका आंसर हुआ सेकंड। इसके बाद next 88, sometime a population density determinating factor is more significant than natality. वो कह रहा है पॉपुलेशन डेंसिटी डिटर्मिनेटिंग फैक्टर जो है that is more significant than natality. We are discussing about constructive feature of population, which one is suitable option. तो सुटेबल ऑप्शन क्या है, आप ये कह रहे हैं इमिग्रेशन। देखिए इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूं, क्योंकि एक ही चैप्टर में से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको निकालने हैं तो कुछ आपको कोरिलेट मिलेंगे, लेकिन सबका लैंग्वेज और पैटर्न जो है वो आपको अलग अलग मिलेगा। आंसर हो जाएगा इमिग्रेशन। ठीक है, next one 89, consider the following competition with species, interspecific, effect of the predators, effect of the pesticides. तो ये जो सारी चीजें दे रखी हैं ये स्टूडेंट्स क्या करती हैं, ये कह रहा है status of a population and its habitat definitely affect करता है, ecological investigation of a population, survival of the individuals. तो स्टूडेंट्स मुझे यहाँ लग रहा है कि जो 8 9 है उसमें सारे फैक्टर्स जो हैं वो रिस्पॉन्सिबल हैं, 1 2 3, तो आंसर हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट वन, इन ब्लैंक छोड़ा है phase population adopt itself itself to new environment and start to increase its number. तो वो कह रहा है कि पॉपुलेशन जो है वो अपने एक फेज में अपने आप को अडॉप्ट कर लेती है और अपने नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स क्या करती है, स्टार्ट करती है शुरू करना। तो कौन से फेज में, वो लैग फेज में या लॉग फेज में? तो हम ये कह सकते हैं लैग अवस्था में समष्टि नए वातावरण के लिए अनुकूलित होती है तथा अपनी संख्या में वृद्धि करना शुरू करती है। तो अपनी संख्या में वृद्धि करना शुरू लॉग फेज से करेगी तो ऑब्वियस है लॉग से पहले वाले फेज को आपको यहाँ आंसर लेना पड़ेगा, और ये लॉग से पहले वाला फेज क्या है बच्चों, लैग फेज। तो लैग फेज में वो अडेप्टिव होके स्लो इनिशिएशन करती है और लॉग फेज में एक्सट्रीमली ग्रो कर जाती है। Next, which is correct, incorrect ले रखा है, सॉरी इनकरेक्ट दे रखा है आपको। Interaction of the biotic and abiotic components result in the physical structure that characterized of each of the community. Community का कैरेक्टर नहीं होता, ये कैरेक्टर होता है स्टूडेंट्स आप जानते हैं इकोसिस्टम का। जैविक तथा अजैविक घटकों की परस्पर क्रियाओं के फलस्वरूप एक भौतिक संरचना का विकास होता है जो प्रत्येक प्रकार के समुदाय की नहीं, आप ये सीधा सीधा सा कहते हैं क्रियात्मक इकाई की विशिष्टता है। ये देखो दे रखा है आपको फंक्शनल यूनिट ऑफ इकोलॉजी, और ये भी मुझे लग रहा है इसमें सही है। तो उसके बाद आपको आगे पढ़ लेना है। प्रत्येक पारिस्थितिकी की विशिष्टता है, हर टाइप की इकोलॉजी जो है उसके फलस्वरूप एक भौतिक संरचना विकसित होती है। फिर कह रहा है जैविक तथा अजैविक घटकों, तो बी और सी और डी ऑप्शन है। जैविक घटकों की विशेषता जनसंख्या के पॉपुलेशन की नहीं हो सकती, तो स्टूडेंट्स केवल बी जो है वो एक ही आंसर होगा। मतलब बहुत साफ ये कहना चाह रहा है कि जो एबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट्स हैं उनके इंटरेक्शन के फलस्वरूप एक फिजिकल स्ट्रक्चर डेवलप होती है और वो इकोसिस्टम को रिप्रेजेंट करती है जो किसी भी पर्टिकुलर आप ये कह सकते हैं नेचुरल हैबिटेट का या नेचर का जो है वो फंक्शनल यूनिट है। Next one, if a pond garden there are 400 lotus plant last year, और स्टूडेंट्स क्या हुआ, दो reproduction 100 new plants are added, taking the current population is 500, तो dn upon dt है स्टूडेंट्स 100, और आपके पास इनिशियल नंबर कितना था, there are 400 plant last year, तो 400 प्लांट लास्ट ईयर थे। अब इस कंडीशन में आपको ये पूछा गया है कि कितने जो हैं वो पर उसमें बढ़ गए हैं, तो आप ध्यान रखें 100 बढ़े हैं, 400 थे, तो 0.25 जो है उसकी इंक्रीज पर कैपिटा इंक्रीज हुआ है, ये पर कैपिटा इंक्रीज को रिप्रेजेंट करता है। Next one, Gosse competitive exclusion principle state that humans are most widespread agent of the disturbance, नहीं। In competition for similar resources both participants are benefited, बिल्कुल नहीं। In a competition both the participants are excluded, बिल्कुल नहीं। Two closely related species competing for same resources cannot coexist indefinitely and competitively inferior one will be the eliminate eventually. तो ये फोर्थ ऑप्शन जो है वो स्टूडेंट्स आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखो nine four, which of the following interaction is not an example of detrimental relationship. कौन सा एक डेट्रीमेंटल रिलेशनशिप का एग्जाम्पल नहीं है, not an example of detrimental relationship. तो देखिए trick bird insect ergot insect खा रहा है, ये हुआ। फिर आपको दे रखा है एपीफाइट एंड मैंगो, ये जीरो और स्टूडेंट्स आप कह सकते हैं प्लस होता है, ये कॉमन सेलिज्म है, इसलिए ये जो है वो अपने आप में हानिकारक संबंध का उदाहरण नहीं है। तो 94 आपके पास जो है वो फोर्थ आंसर हो जाएगा। उसके बाद 95, the change in population size at given time interval t represents by the following equation. तो nt is equals to n0 plus b plus i minus d plus e, ये इक्वेशन लिखा जाता है। अब यहाँ कह रहा है i, b और d क्या है, तो i तो देखो इमिग्रेशन है, ये इसमें दिया गया। B जो है वो बर्थ रेट नेटेलिटी है एंड d जो है वो मॉर्टेलिटी है, ठीक है। इसमें एमिग्रेशन लिख दिया इसलिए गलत हो गया, इसमें मॉर्टेलिटी नेटेलिटी लिख दी, इसमें रेट ऑफ the decomposition, तो आपका आंसर स्टूडेंट्स हो जाना चाहिए second, nine five second. Nine six, an organism develops adaptation against environmental stress. कोई एक ऑर्गेनिज्म है एनवायरमेंटल स्ट्रेस के अगेंस्ट जो है वो एडेप्टेशन डेवलप कर लेती है।
तो ये एडेप्टेशंस क्या है? Genetically fixed if continue generation after generation. Definitely students सही लाइन है, एडेप्टेशन में एनसीईआरटी ने लाइन लिखी है। सम एपिजेनेटिकल मतलब जेनेटिकली नॉट फिक्स्ड, ये भी ठीक बात है। Newer present in the germ plasm, never present in the germ plasm, ये नहीं हो सकता, लेकिन फर्स्ट और सेकंड दोनों हो सकते हैं, इसलिए आप ये कह सकते हैं स्टूडेंट्स ये आंसर हो जाएगा फोर्थ। डेफिनेटली नाइन सिक्स का आंसर होगा fourth. Nine seven, which of the following characterize the habitat of an organism, कौन सा एक हैबिटेट को कैरेक्टराइज करता है? तो आपने स्टूडेंट्स पढ़ा है not only abiotic और फिजिको केमिकल फैक्टर्स, जो बायोटिक कंपोनेंट्स हैं कुछ उनका इंटरेक्शन भी हैबिटेट को कैरेक्टराइज करता है। तो देखो लिखा है the place where organism live along with the abiotic components and biotic components, ये ठीक है, आपको दे भी रखा है, प्रीडेटर हैं, पैरासाइट हैं, कॉम्पिटिटर्स हैं, पैथोजेंस हैं, ऊपर पढ़ लेते हैं। The place where organism live along, ये तो हो गया। Functional role of the living organ only, it is only place where organism live नहीं, फिजियोलॉजिकल और एबायोटिक कंपोनेंट। तो यहाँ स्टूडेंट्स जो करेक्ट आंसर है वो फोर्थ ही हो जाएगा, वह स्थान जहाँ जीव अजैविक तथा जैविक घटकों इन दोनों के साथ प्रतिस्पर्धा करता है, इंटरेक्शन करता है, कंपटीशन करता है, आप कहते हैं ये जितने सारे बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं वो इंटरेक्शन में आते हैं। Nine eight, two opposite forces operate in growth and development every population, one of them related to the ability of the reproduce at a given rate, the force opposite to is, तो वो कह रहा है बायोटिक पोटेंशियल जो है ना, उस बायोटिक पोटेंशियल के अगेंस्ट जो फोर्स होगा वो क्या हो सकता है। तो नाइन एट में स्टूडेंट्स हमें मिल जाएगा कि जो वातावरणीय और पर्यावरणीय प्रतिरोध है, जो रेजिस्टेंस है, उस बायोटिक पोटेंशियल को जो कम करने का एफर्ट करेगा वो उसका ऑपोजिट फोर्स होगा। तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा second. Nine nine, bell shape age pyramid possible, bell shape age pyramid कब पॉसिबल है? देखो अभी पहले भी हमने एक डिस्कस किया था कि पिरामिड बेल शेप तब हो सकता है जब pre reproductive individuals are almost equal to the reproductive individuals. तो ये सेकंड आंसर इसमें करेक्ट हो जाएगा। जनन पूर्व व्यष्टियां, जनन पूर्व व्यष्टियां जननक्षम व्यष्टियों के लगभग समान है, second answer. Next one, hundred, read the following statement, competition occur in closely related species, ठीक बात है। प्रीडेटर की प्रे पॉपुलेशन अंडर कंट्रोल, ये भी ठीक बात है। Both species are benefited in mutualism and protocooperation, ये भी सही है। A bird feeding on seed is called the endoparasite, नहीं स्टूडेंट्स ये एंडोपैरासाइट नहीं होगा, ये आप कह सकते हैं प्रीडेटर काउंट किया जाएगा। तो यहाँ करेक्ट क्या है, ए बी और सी। तो जो हंड्रेड है लास्ट वन है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फोर। तो ये स्टूडेंट्स इस तरीके से पेपर आपके पास था, बहुत सारी चीजें इसमें ऐसी आपको मिलेंगी जिसमें एक कॉन्सेप्ट पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, क्योंकि एग्जाम में कंटिन्यूसली आते रहते हैं। पॉपुलेशन इंटरेक्शन का जो पोर्शन है वहां से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं। आपको कोशिश करिए कि परफेक्ट लैंग्वेज के साथ एग्जाम के अच्छे स्टैंडर्ड के क्वेश्चंस दिए जाएं, ठीक है। तो आपने नो डाउट अच्छा किया होगा, आप यहाँ से सॉल्यूशन से हेल्प ले सकते हैं। अच्छा करें, good luck for your examination. और NEET 2022 का एग्जाम जो सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई को हो रहा है उसके लिए भी आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you.
Hello students, myself Rajendra Verma, team chemistry. कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आप अपने Bio-Chem Test सीरीज को बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे हैं। आज आपका जो पेपर हुआ है वो अच्छा गया होगा, फिर भी इस पेपर में आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट रह गया है तो आप ये वीडियो देख करके अपने उस डाउट को क्लियर कर सकते हैं। ठीक है बेटा, मैं आपके साथ आपके एल्डिहाइड कीटोन में टेस्ट 23 जो है इसके क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं। शुरू करें। Which of the following compounds reacts with CH3MgI and also decolorize bromine water? आपको चार यौगिक दिए गए हैं, ये देखना है कि इन चारों में से ऐसा कौन सा है जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्ट भी करे और ब्रोमीन वाटर के साथ भी रिएक्ट करे, ये चीज आपको देखना है बेटा। <clears throat> तो पहले देखें, यहां पर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन पॉसिबल है, लेकिन ये जो कंपाउंड है ब्रोमीन वाटर को कलरलेस नहीं करता है बेटा, डीकलराइज नहीं करता है, तो ये तो आंसर नहीं होगा आपका। यहां पर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन पॉसिबल है, एसिडिक हाइड्रोजन है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन तो पॉसिबल है, लेकिन ये ब्रोमीन जल को रंगहीन नहीं करेगा, डीकलराइज नहीं कर पाएगा। थर्ड में ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन पॉसिबल है, लेकिन यहां पर ब्रोमीन जल को डीकलराइज ये भी नहीं कर पाएगा। फोर्थ में देखें, फोर्थ में साइनाइड है और साइनाइड के साथ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट रिएक्ट करता है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट साइनाइड के साथ क्या करेगा, रिएक्ट करेगा बेटा। जब हम इसमें रिएक्शन करवाएंगे तो ये रिएक्शन पॉसिबल है, रिएक्शन कर रहा है। अच्छा, यहां पर आपके पास एक सी डबल बॉन्ड सी भी है, इसका मतलब ये ब्रोमीन वाटर को डीकलराइज भी करेगा। तो आंसर क्या चला गया आपका, फोर्थ आंसर। आंसर क्या बेटा इसमें आपके पास फोर्थ। पॉइंट क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, The formation of cyanohydrin from a ketone is an example of। आपको साइनोहाइड्रिन कीटोन से बनाना है और आपसे पूछा है कि ये किस तरह का एक एग्जाम्पल है। कीटोन पे साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन करने के लिए मुझे ये रिएक्शन करवानी पड़ेगी और ये क्या करेगा, सॉल्वेंट में से H plus गेन करेगा।
ये साइनोहाइड्रिन बनेगा। तो ये रिएक्शन कौन सा है बेटा? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन। कौन सा रिएक्शन है? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, नाभिक स्नेही योग है बेटा आपके पास। ठीक है, सेकंड आंसर आ गया आपके पास। The reagent used for the separation of these two compound. आपके पास एक C S three C H O एक एल्डिहाइड है और दूसरा आपके पास कंपाउंड है ये बेटा। इसको सेपरेट करना है, दोनों मिक्स हैं, इसको सेपरेट करना है। इसको सेपरेट करने के लिए आपको इनमें से कौन सा रिएजेंट सूटेबल लग रहा है ये अपने को चेक करना है। सोडियम बाइसल्फाइट इसके साथ पॉजिटिवली रिएक्ट करेगा और एक सॉलिड प्रोडक्ट बनाएगा, लेकिन ये सोडियम बाइसल्फाइट इसके साथ रिएक्ट नहीं करेगा। तो जब इसके साथ रिएक्ट करके सॉलिड प्रोडक्ट बनाएगा तो आप उस सॉलिड को क्या कर सकते हैं, फिल्टर कर सकते हैं, सेपरेशन हो जाएगा। उसके बाद जो सॉलिड है उसका आप एसिडिक कंडीशन में या एल्कलाइन कंडीशन में हाइड्रोलाइसिस करवाओगे, आपको ये रीजनरेट होके मिल जाएगा। ये नहीं आ सकता, दोनों के साथ पॉजिटिव रिएक्शन है, सेपरेशन नहीं, ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा। तो आंसर क्या चला जाएगा बेटा आपके पास? फर्स्ट आंसर चला जाएगा। बात समझ में आ रही है? एक्चुअल में होगा क्या, जब आप इसमें NaHSO3 add करेंगे तो आपको यहां पर ये सॉलिड प्रोडक्ट मिलेगा बेटा, और इसमें एसिडिक या एल्कलाइन मीडियम में हाइड्रोलाइसिस करवाते हैं तो ये वापस जो है किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, HCl और NaOH, कोई भी आप इसमें यूज कर सकते हैं। तो आपके पास आंसर क्या चला जाएगा, first answer. Iodoform test is not given by, iodoform परीक्षण किसके द्वारा नहीं दिया जाता है? आयोडोफॉर्म टेस्ट के लिए आपको माइंड में सेटअप करना है, ऐसा ग्रुप होना चाहिए, इसका अगर मैं ऑक्सीडेशन करूंगा तो ये इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये ग्रुप है तो भी आयोडोफॉर्म टेस्ट पॉसिबल है और ये ग्रुप है तो भी आयोडोफॉर्म टेस्ट पॉसिबल है। तो आपको ये ग्रुप इनमें चेक करना है। टू पेंटेनोन, यहां पर ये ग्रुप अवेलेबल है, ये देखो ये ग्रुप, यहां पूछा है not given by, तो ये तो आंसर नहीं आएगा, इसमें तो आयोडोफॉर्म टेस्ट पॉसिबल है। एथेनॉल, यहां पर ये ग्रुप अवेलेबल है, तो ये भी आंसर नहीं आएगा आपके पास। एथेनेल, यहां पर भी ये ग्रुप अवेलेबल है, ये भी आंसर नहीं आएगा, तो आंसर कौन सा आ जाएगा? फोर्थ आंसर आपके पास आ जाएगा। थ्री पेंटेनॉन, थ्री पेंटेनॉन का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होगा, ये है थ्री पेंटेनॉन, और थ्री पेंटेनॉन में ना तो ये स्ट्रक्चर अवेलेबल है और ना ही ये स्ट्रक्चर अवेलेबल है, इसका मतलब है थ्री पेंटेनॉन में आयोडोफॉर्म टेस्ट पॉसिबल नहीं है बेटा। A carbonyl compound reacts with HCN to form cyanohydrin, which on hydrolysis form a racemic mixture of alpha hydroxy acid, the carbonyl compound. आपको एक ऐसा कार्बोनाइल कंपाउंड लेना है जो साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन करता है और हाइड्रोलाइसिस के बाद आपको एक रेसेमिक मिक्सचर देता है अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड का। देखते हैं इनमें क्या आएगा। एसिटल्डिहाइड, ठीक है, इसमें जब आप साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन करेंगे और सेकंड नंबर पे हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो आपको कुछ ऐसा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। ये फर्स्ट ऑप्शन से मिला है मेरे को। अब हम इसमें सेकंड ऑप्शन देख लेते हैं, एसीटोन। इसमें जब आप फर्स्ट में C N negative cyanohydrin formation करेंगे और सेकंड में इसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो आपको जो रिजल्ट मिलेगा वो कुछ ऐसा होगा। थर्ड में डाईएथिल कीटोन। अब देखो यहां पर अपन चेक करें तो ये एक कायरल सेंटर है, इसका मतलब यहां पर D plus L एक रेसेमिक मिक्सचर मिलने वाला है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ये सी एस थ्री और ये एच दोनों डिफरेंट हैं। यहां पर ये रेसेमिक मिक्सचर नहीं है, क्यों है ऐसा? क्योंकि दोनों सेम है। डाई इथाइल कीटोन की बात करें थर्ड ऑप्शन लेकर के, तो इसमें भी दोनों पोर्शन सेम है, तो यहां पर भी रेसेमिक मिक्सचर फॉर्मेशन नहीं होने वाला है। फॉर्मेल्डिहाइड की बात करें तो यहां पर भी ये दोनों पोर्शन सेम है, तो यहां पर भी नहीं आएगा। तो आपका आंसर क्या आ गया बेटा? फर्स्ट, ठीक है।
The product formed in aldol condensation is, aldol condensation की बात कर रहा है, कौन सा प्रोडक्ट आपको मिल रहा है वो देखते हैं। जब आप एल्डोल कंडेंसेशन कहीं करवाते हैं, एल्डोल कंडेंसेशन के लिए क्या कंडीशन है? Alpha hydrogen containing aldehyde ketone होना चाहिए। ऐसा एल्डिहाइड, ऐसा कीटोन लेना है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट हो और उसके साथ आपको यूज करना होता है वीक बेस, ठीक है, या डाइल्यूटेड स्ट्रॉन्ग बेस आप यूज कर सकते हैं। तो इस प्रोसेस में आपको क्या मिलने वाला है जरा देखें, alpha beta, alpha beta unsaturated carbonyl compound. क्या मिलने वाला है बेटा आपको? Alpha beta unsaturated carbonyl compound आपको मिलेगा। एल्डोल कंडेंसेशन की बात हो रही है, एल्डोल संघनन की बात हो रही है। इसकी रिएक्शन इस कंडीशन में करवा रहे हैं। एक्चुअली आप इसको क्या कर रहे हैं, वाटर का एडिशन कर रहे हैं। एक्चुअली यहां पर वाटर एडिशन हो रहा है, ठीक है। जब आप यहां पर वाटर एडिशन करवाएंगे तो मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग आप एडिशन करवा पाएंगे, ठीक है। One two three prop one ene two ol आपको एक इनॉल प्रोडक्ट मिलेगा। इस इनॉल प्रोडक्ट में आप क्या करेंगे, टॉटोमेरिज्म, चलाव्यवता करेंगे बेटा। जब चलाव्यवता आप इसमें करेंगे तो आपको यहां पर एक कीटोन मिलेगा। अब आपसे क्या पूछा है, IUPAC name of A and type of isomerism. IUPAC name है आपके पास ये prop one ene two ol, prop one ene two ol और साथ में आइसोमेरिज्म है तो टोटोमेरिज्म होना चाहिए। Prop one ene two ol, prop one ene two ol metamerism, prop one ene one ol नहीं two ol, prop two ene geometrical नहीं आएगा। तो आंसर क्या आ गया, prop one ene two ol tautomerism. Answer क्या आया बेटा, फोर्थ आंसर आ गया, ठीक है। In Clemmensen reduction carbonyl compound is treated with Clemmensen अपचन में कार्बोनिल यौगिक को किसके साथ आप अभिकृत करवाते हैं, तो आपके पास आंसर क्या आ गया, फर्स्ट।
Benzophenone can be obtained. आपको चार कंडीशन दे रखी है, ऐसी कौन सी कंडीशन है जहां पर आपको एज ए प्रोडक्ट बेंजोफिनोन मिलता है, ये अपने को चेक करना है। तो पहले रिएक्शन में जो आंसर आपको मिलने वाला है वो तो बेंजोफिनोन नहीं है। सेकंड में C six H five C O C six H five benzophenone है। थर्ड में आपको जो प्रोडक्ट मिलने वाला है फाइनली जब हम लास्ट तक पहुंचते हैं हाइड्रोलाइसिस करवाने के बाद तो ऐसा मिलेगा, ये भी बेंजोफिनोन नहीं है। फोर्थ की बात करें तो C six H five C O C two H five, ये भी बेंजोफिनोन नहीं है बेटा आपके पास। तो बेंजोफिनोन कहां पर मिल रहा है? सेकंड में। बेंजोफिनोन कहां से मिलेगा आपको? सेकंड में बेटा। इसमें जो फर्स्ट है वो कौन सी रिएक्शन है? गैटरमान कोच रिएक्शन। थर्ड जो है वो इटार्ड रिएक्शन है और फोर्थ जो है फ्रेडल क्राफ्ट एसाइलेशन है। ठीक, Identify suitable reagent for the following chemical reaction. आपको एक केमिकल रिएक्शन देना है, सूटेबल रिएजेंट आपको चेक करना है। क्या देखा, देखो ध्यान से, डबल बॉन्ड में कुछ भी चेंज नहीं है, ऐसा कोई रिएजेंट आपको यूज नहीं करना जो डबल बॉन्ड को सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट कर सकता हो, ऐसा कोई रिएजेंट आपको यूज नहीं करना, डबल बॉन्ड अनअफेक्टेड फॉर्म में रहना चाहिए। और उसके बाद एल्डिहाइड किसमें कन्वर्ट हो रहा है? अल्कोहल में। एल्डिहाइड अल्कोहल में कन्वर्ट हो रहा है, इसका मतलब हम एल्डिहाइड का क्या कर रहे हैं? रिडक्शन कर रहे हैं, अपचयन कर रहे हैं। तो पहला आंसर नहीं लेंगे क्योंकि पहला डबल बॉन्ड को सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट करेगा। सोडियम बोरोहाइड्राइड एल्डिहाइड को अल्कोहल में कन्वर्ट करता और डबल बॉन्ड के साथ रिएक्ट नहीं करता। इसकी बात करें, ये भी नहीं आएगा, डबल बॉन्ड के साथ रिएक्ट नहीं करेगा और एल्डिहाइड को अल्कोहल में कन्वर्ट नहीं करेगा क्योंकि इसके साथ आपको क्या दे रखा है? BaSO4 दे रखा है। बात समझ में आ रही है? ये भी आप यूज नहीं कर सकते क्योंकि ये एल्डिहाइड को किसमें कन्वर्ट कर देगा? एल्केन में, अल्कोहल में कन्वर्ट नहीं करेगा, एल्केन में कन्वर्ट करेगा। तो सूटेबल आंसर आपके पास कौन सा है बेटा? Second. Which of the following has maximum boiling point? कौन सा ऐसा है जिसका बॉइलिंग पॉइंट मैक्सिमम है? तो जब आपके पास कंपाउंड डिफरेंट हो, इक्वल और ऑलमोस्ट इक्वल मॉलिक्यूलर मास हो, तो आप क्या चेक करते हैं बेटा? इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स चेक करते हैं। Intermolecular attraction force, intermolecular attraction force increase होगा तो बॉइलिंग पॉइंट ऑटोमेटिक इंक्रीज हो जाएगा। तो यहां पर आपके पास Weak van der Waals force of attraction है। सेकंड ऑप्शन में डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन है। थर्ड ऑप्शन देख चेक करें, हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है। थर्ड ऑप्शन में क्या बन सकता है बेटा? हाइड्रोजन बॉन्ड बन सकता है, ये बनेगा ना। फोर्थ ऑप्शन देखें, डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन है, तो डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन के respect hydrogen bond strong attraction है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, तो आपके पास आंसर क्या जाएगा? थर्ड। क्या ध्यान रखना है बेटा आपको? Boiling point directly proportional strength of strength of intermolecular attraction force. ठीक है, एच बॉन्ड स्ट्रांग रहेगा, उसके बाद डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन, और लास्ट में क्या चला जाएगा? Van der Waals force of attraction. ठीक है बेटा। Which of the following is most reactive towards HCN? HCN के लिए मोस्ट रिएक्टिव देखना है तो आपको क्या चेक करना है? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, नाभिक स्नेही योग ही तो चेक करना है। तो इन चारों में से नाभिक स्नेही योग किसमें सबसे आसानी से होगा? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन किसमें इजीली कंप्लीट होने वाला है? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन में आपको ध्यान में रखना है, ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन के लिए चेक करना है। तो अपने को पहले एल्डिहाइड लेने होते हैं, बाद में कीटोन रखने होते हैं। तो मोस्ट रिएक्टिव पूछा है, तो यहां से ये दोनों ऑप्शन तो रिजेक्ट हो गए, कीटोन तो हो ही नहीं सकते। एल्डिहाइड, एल्डिहाइड, एल्डिहाइड में आप देखें यहां पर, तो इसके अकॉर्डिंग चेक करेंगे हम, C S three C H O और यहां पर है C S three C H two C H O. इसमें प्लस आई इफेक्ट, यहां पर plus I effect, plus I effect increase होगा तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन के लिए रिएक्टिविटी डिक्रीज हो जाएगी, पहला फैक्टर। दूसरा फैक्टर क्राउड, इसके रिस्पेक्ट यहां पर ये जो कार्बन है मोर क्राउडेड है, क्राउड इंक्रीज होगी तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन के लिए रिएक्टिविटी क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। तो ये आपके पास रहेगा। तो आंसर कौन सा चला जाएगा बेटा?
फर्स्ट। बात समझ में आ रही है? एल्डिहाइड मोर रिएक्टिव होगा, कीटोन लेस रिएक्टिव होगा, क्योंकि एल्डिहाइड के रिस्पेक्ट कीटोन में क्राउड ज्यादा रहता है। कौन से कार्बन पर? कार्बोनाइल कार्बन पर। एल्डिहाइड में फॉर्मेल्डिहाइड मोस्ट रिएक्टिव है, फिर अदर एल्डिहाइड्स हैं, और उसके बाद कम चला जाता है कौन सा? एरोमेटिक एल्डिहाइड। तो आप इनको सेट कर, चेक कर सकते हैं। यहां पर आप चेक करेंगे आपको क्या दिया हुआ है। ये आपके पास एक ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। क्या है? ऑक्सीडेशन रिएक्शन है बेटा। जब आप इस ऑक्सीडेशन रिएक्शन को कंप्लीट करेंगे तो आपको यहां पर कुछ ऐसा प्रोडक्ट मिलने वाला है। देखो बेटा, ये आ गया आपके पास ए, और जब आप इसका हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे तो आपको आंसर जो यहां मिलेगा वो कुछ ऐसा होगा। ये बी कंपाउंड है आपके पास। अब चेक करें, B gives meta nitrobenzoic acid. Benzoic acid थोड़ा है कोई, बेंजल्डिहाइड आएगा। ए is benzylidene diacetate, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। The given reaction is Etard, Etard reaction नहीं है बेटा ये। ए is benzaldehyde, क्या ए बेंजल्डिहाइड है? नहीं, बेंजल्डिहाइड तो बी है। तो आपके पास थर्ड आंसर भी नहीं होगा, फोर्थ आंसर भी नहीं होगा। आंसर कौन सा आएगा आपके पास? सेकंड आंसर आएगा। ठीक है, रिएक्शन को चेक करो कौन सी है। नेम रिएक्शन है, Gattermann Koch reaction, name reaction है। क्या क्वेश्चन पूछा आपसे? सीएन को कन्वर्ट करना है CHO में, तो X आपको चेक करना है। X क्या है ये चेक करना। ऐसा कौन सा रिएजेंट है जो साइनाइड को एल्डिहाइड ग्रुप में ट्रांसफर करता है, कन्वर्ट कर देगा ये। देखें, Stephen, Stephen reduction, Stephen reduction cyanide को किसमें कन्वर्ट कर देता है? फाइनली एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, DIBAL H, di isobutyl aluminium hydride, और बाद में हाइड्रोलाइसिस दिया हो, ये भी क्या करेगा? साइनाइड को एल्डिहाइड में कन्वर्ट करेगा। ठीक है, लिथियम नहीं करेगा, लिथियम ऐसा कुछ नहीं करेगा। तो आपके पास आंसर क्या चला जाएगा? फोर्थ आंसर चला जाएगा। बात समझ में आ रही है? पहला पार्ट है स्टीफन रिडक्शन वाला और दूसरा डाइबोल एच वाला। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड को अगर आप यूज करते हैं तो फाइनल आंसर आपके पास ये होगा बेटा। और जबकि हमें ये नहीं बनाना है, हमें एल्डिहाइड बनाना है, यही है ना बेटा, ध्यान से देखो ये कौन सी रिएक्शन है, देखो ध्यान से, यहां से यहां तक ये रिएक्शन कौन सी है बेटा, एल्डोल कंडेंसेशन। कौन सी रिएक्शन है ये, एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन है बेटा। तो पहले तो यहां पर एल्डोल रिएक्शन होगा, इन दोनों से क्या बनेगा, एल्डोल रिएक्शन मिलेगा, ये अल्फा है, फाइनल आंसर, ठीक है। तो मैं आपको यहां पर डायरेक्ट प्रोडक्ट में कन्वर्ट करके बता रहा हूं, ये ए। अब इसको हीट करना है, हीट जब आप इसका करेंगे तो यहां पर क्या होगा, डिहाइड्रेशन हो जाएगा, तो आपको कुछ ऐसा आंसर मिलेगा। ये आ गया आपके पास कंपाउंड बी। अब क्वेश्चन क्या है ये देखना है, identify correct statement. A can show optical isomerism. देखो क्या ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो कर सकता है? बिल्कुल नहीं कर सकता, कायरल सेंट्री नहीं है इसके पास। B can show geometrical isomerism, क्या ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा? नहीं करेगा, ये दोनों पार्ट सिमिलर हैं। बी is मेसिटाइल ऑक्साइड, बिल्कुल सही है, इसको क्या कहते हैं, मेसिटाइल ऑक्साइड कहते हैं। आपके एनसीईआरटी में चैप्टर के स्टार्टिंग में नेमिंग से रिलेटेड एक टेबल बनी हुई है, वहां पर ये स्ट्रक्चर आपको लिखी हुई मिल जाएगी। B is beta hydroxy ketone, क्या ये बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन है? बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन नहीं है, ये alpha beta unsaturated carbonyl compound है बेटा। तो आपके पास आंसर क्या आ गया, third. Which of the following gives silver mirror test, इनमें से ऐसा कौन सा है जो रजत दर्पण परीक्षण देता है बेटा? सिल्वर मिरर टेस्ट यानी कि टॉलन रिएजेंट का रिडक्शन होना चाहिए। टॉलन रिएजेंट का क्या होना चाहिए? रिडक्शन होना चाहिए। एजी प्लस किसमें कन्वर्ट होना चाहिए? एजी में कन्वर्ट होना चाहिए, तब हम कहेंगे उसको मिरर टेस्ट। तो सिल्वर मिरर टेस्ट के लिए टॉलन रिएजेंट एलिफेटिक एल्डिहाइड के साथ भी पॉजिटिव टेस्ट देता है और एरोमेटिक एल्डिहाइड के साथ भी पॉजिटिव टेस्ट देता है। तो aldehyde positive test, ketone negative test, aldehyde positive test. तो पॉजिटिव टेस्ट ए और सी दोनों के साथ है, तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ आ जाएगा।
कीटोन टॉलेन रिएजेंट से रिएक्ट नहीं करेगा। एल्डिहाइड एरोमेटिक हो या एलिफेटिक हो, दोनों ही टॉलेन रिएजेंट से रिएक्ट करते हैं। टॉलेन रिएजेंट को रिड्यूस करके सिल्वर में कन्वर्ट करते हैं, इसीलिए बोला जाता है silver mirror test. Which of the following compound reacts with HgSO4 diluted but does not form aldehyde? React तो करता है, रिएक्ट तो करता है, लेकिन एल्डिहाइड नहीं बनाता है, ये देखना है। एसिटाइलिन, एसिटाइलिन के साथ अगर आपने Hg2 plus और H plus को यूज किया तो ये एक इनॉल फॉर्म बनेगा और ये टोटोमेराइज होगा, एल्डिहाइड बन जाएगा। रिएक्शन भी हो रही है और एल्डिहाइड भी बन रहा है, और यहां कह रहा है डज not form aldehyde, तो आपका आंसर फर्स्ट तो किसी भी कीमत पर नहीं होगा बेटा। प्रोपाइन, अगर यही कंडीशन में प्रोपाइन में अप्लाई कर दूं, मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग रिएक्शन हो गई और इसको मैं टोटोमेराइज कर दूं तो मुझे कीटोन मिलेगा, एल्डिहाइड नहीं मिलेगा। क्या मिलेगा? कीटोन मिलेगा। रिएक्शन करता है लेकिन एल्डिहाइड नहीं बनना चाहिए। रिएक्शन भी कर रहा है, एल्डिहाइड भी नहीं बन रहा, कर, बन रहा है, तो आपके पास ये आ गया। प्रोपेन के साथ रिएक्शन नहीं होगी, प्रोपेनॉल के साथ भी नहीं। आंसर कौन सा आएगा आपका? सेकंड। क्वेश्चन समझ में आया बेटा? An alkene having molecular formula on ozonolysis in the presence of zinc powder gives the same number of same number of moles of the following compound. आपको ये दो कंपाउंड ओजोनोलाइसिस से मिल रहे हैं, तो आपको एल्कीन आइडेंटिफाई करना है बेटा। आपको क्या करना है? आइडेंटिफाई एल्कीन, एल्कीन को पहचानना है। तो क्या करो, इन दोनों को यहां से रिमूव करके इन दोनों डबल बॉन्डेड कार्बन को कनेक्ट कर दो। चलो कनेक्ट कर लेते हैं, ये कनेक्ट कर दिया मैंने। अब नंबरिंग कर लो, one two three four five, two three dimethyl, two three dimethyl, two three dimethyl, एक तो यहां पर है, एक यहां पर है, ठीक है। पेंट टू इन, तो आंसर कौन सा आ गया बेटा? ये रहा पेंट टू इन। आंसर कौन सा आएगा आपके पास? Fourth answer. क्वेश्चन समझ में आ रहा है? एक एल्कीन है जिसका ओजोनोलाइसिस किया है जिंक की प्रेजेंस में, तो आपको ये प्रोडक्ट मिल रहे हैं, तो आपको उस एल्कीन का आईयूपीएसी नाम चेक करना है कौन सा है।
X कोई एक कंपाउंड है, HBr से रिएक्ट कर रहा है, अल्कोहलिक KOH, Z बन रहा है, ओजोनोलाइसिस, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस कर रहे हैं तो ये मिल रहा है। तो यहां से हम यहां पर कौन सा एल्कीन है उसका आइडिया लगा सकते हैं। कैसे? इसका ऑक्सीजन रिमूव कर दो, इसका ऑक्सीजन रिमूव कर दो, तो CH2 double bond CH CH3, ये Z है हमारे पास। अब Z एक एल्कीन है और वो बना किससे है? अल्कोहलिक KOH से, और उससे पहले Br है, यानी कि Y में ब्रोमीन प्रेजेंट है। तो आपके पास यहां पर दो ऑप्शन हो सकते हैं, CH3 CH Br CH3, और एक ऑप्शन आपके पास ये हो सकता है। इसमें अगर मैं अल्कोहलिक KOH add करूंगा तो ये बन जाएंगे। अब Y अब कौन सा है वो देख लेंगे हम। कार्बन कितने होने चाहिए आपके पास? थ्री कार्बन होने चाहिए। तो मैं इसके अंदर फर्स्ट को यूज नहीं कर सकता, थर्ड को भी यूज नहीं कर सकता। अब मुझे सेकंड और फोर्थ में देखना है, पहले सेकंड देख लेते हैं। इस पर अगर मैं HBr add करूंगा तो थ्रू मार्कोनिकॉफ एडिशन आपको ऐसा प्रोडक्ट मिलेगा। तो ये X है बेटा और ये Y है, और ये Y ऐसा है, ठीक है। इससे Z मिल जाएगा जब आप इसमें अल्कोहलिक KOH add करेंगे, और ये यहां कन्वर्ट हो जाएगा जब आप इसके अंदर ओजोनोलाइसिस और ZnH2OH करेंगे। तो आपको X identify करना था, ये रहा X। Question समझ में आ रहा है? फोर्थ से नहीं आएगा, सेकंड से आंसर आएगा बेटा, ठीक है। नेक्स्ट देखें बेटा, आपको एक रिएक्शन दे रखी है और आपको इसमें आइडेंटिफाई करना है X कौन सा कंपाउंड है। तो रिएक्शन को अगर अपन ध्यान से देखें तो आपको यहां फाइनली लास्ट में क्या दे रखा है, तीन कार्बन दे रखे हैं बेटा। तो इसका मतलब ये होगा कि आपका ये आंसर तो हो ही नहीं सकता है। अब सेकंड और फोर्थ में से कोई एक आंसर आएगा, हम वन बाय वन चेक कर लेते हैं कौन सा आ रहा है। इसमें HBr का एडिशन करवा रहे हो आप, electrophilic addition through Markovnikov rule. ये X मैंने एज्यूम किया है, ये Y है। अगर ये X सही है तो लास्ट तक आंसर सही आ जाएगा, अगर ये लास्ट में आंसर गलत आ रहा है तो फिर ये गलत हो जाएगा, फिर हम फोर्थ को सेलेक्ट करके देखेंगे।
Alcoholic KOH, alcoholic KOH क्या करेगा यहां पर? बीटा एलिमिनेशन करेगा, बीटा एलिमिनेशन कह सकते हो आप इसे, या डी हाइड्रोहेलोजिनेशन, we हाइड्रोहेलोजनीकरण भी कह सकते हो आप इसे। ये आपके पास यहां पर एक Z है और इसमें अगर मैं ओजोनोलाइसिस यूज कर देता हूं तो ब्रेक हो जाएगा, H C H O plus C S three C N, दोनों बिल्कुल सही जा रहे हैं बिल्कुल। तो X आपके पास कौन सा आंसर आ गया? सेकंड। फिर फोर्थ रिजेक्ट हो गया। आइडेंटिफाई इनकरेक्ट रिएक्शन, गलत अभिक्रिया को आपको पहचाना। इनकरेक्ट बोला बेटा, ध्यान से रखेंगे। अब ये चीजें पढ़ने के लिए होती हैं बेटा अच्छे से। देखें पहली अभिक्रिया आपके पास कौन सी रिएक्शन है यहां पर देखें, और यहां पर चेक करेंगे तो ये फ्रेडल क्राफ्ट रिएक्शन है बेटा, Friedel Craft reaction. Friedel Craft reaction में बेंजीन पर ये ग्रुप आप अटैच करेंगे, बिल्कुल सही जा रहा है, ये तो करेक्ट है, ये तो करेक्ट है, ये ये आपका आंसर है बेटा, ये इनकरेक्ट है। इन दोनों से ये प्रोडक्ट कभी नहीं मिलेगा। यहां पर कैनिजारो रिएक्शन बिल, ये आपके पास आंसर नहीं, आंसर आएगा सेकंड, ये आंसर नहीं होगा, थर्ड आंसर नहीं होगा, एल्डोल कंडेंसेशन फोर्थ आंसर नहीं होगा, क्योंकि ये रिएक्शन का प्रोडक्ट करेक्ट है, थर्ड रिएक्शन का प्रोडक्ट करेक्ट है, फर्स्ट रिएक्शन का प्रोडक्ट करेक्ट है। आपसे पूछा है इनकरेक्ट, इनकरेक्ट आपसे पूछा है, गलत अभिक्रिया पूछी है, तो आपके पास आंसर कौन सा आ गया बेटा? सेकंड। बात समझ में आ रही है? IUPAC name of cinnamaldehyde, cinnamaldehyde का स्ट्रक्चर आपके एनसीईआरटी में इसी चैप्टर के अंदर दिया हुआ है। आपने एनसीईआरटी को बड़े अच्छे से पढ़ना होता है बेटा, उसके अंदर आईयूपीएसी नेम कुछ से रिलेटेड कुछ पार्ट है तो आपको एक एक करके आईयूपीएसी नेम अच्छे से पढ़ने चाहिए। अगर कहीं किसी तरह का कोई किसी कंपाउंड का स्पेशल यूज दे रखा है, एनसीईआरटी चैप्टर क्लास में एक समरी पॉइंट आता है, इंटेक्स क्वेश्चन दिए जाते हैं, इनको आप अच्छे से सॉल्व करें, अच्छे से पढ़ें बेटा, आपके NEET पेपर एनसीईआरटी बेस्ड ही रहता है बेटा, ठीक है। अब देखिए ये सिनेमेल्डिहाइड है और आपसे पूछा है इसका आईयूपीएसी नेम, थ्री फिनाइल होना चाहिए, prop two ene one al. अब इन चारों ऑप्शन में से देख लो, three phenyl prop two ene one al, third answer आ गया। ठीक है। Which of the following reaction can be used to prepare ketone? ऐसी कौन सी रिएक्शन है जिनका उपयोग आप कीटोन बनाने में कर सकते हैं? क्या स्टीफन रिएक्शन से कीटोन बना सकते हो? नहीं बना सकते। रोजेनमुंड रिडक्शन से क्या कीटोन बना सकते हो? नहीं बना सकते। फ्रिडल क्राफ्ट एसाइलेशन से बिल्कुल करा सकते हैं बेटा। अगर आप फ्रिडल क्राफ्ट एसाइलेशन करवाएँगे तो आपको आंसर मिलेगा कीटोन, एनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड, और ये देखो आपको कीटोन मिल गया। आंसर क्या आया आपका? थर्ड। कैनिजारो रिएक्शन कीटोन बनाने के काम नहीं आती बेटा, कैनिजारो रिएक्शन कीटोन बनाने के काम नहीं आती है। तो आपसे पूछा है can be used to prepare a ketone, तो आंसर क्या आ गया आपके पास? थर्ड। आइडेंटिफाई जेड, इस जेड को आइडेंटिफाई करना है। क्या बनना चाहिए? हाइड्रेजोन बनना चाहिए। हाइड्रेजोन कैसे बनेगा? अगर हम यहां पर हाइड्रेजीन को यूज करेंगे तभी तो हाइड्रेजोन बनेगा ना। ये क्या है? हाइड्रेजीन, और ये है हाइड्रेजोन। तो आपसे पूछा है इस रिएक्शन में Z क्या लिखें कि हाइड्रेजोन बन जाए, तो Z NH2 होना चाहिए। Z क्या होना चाहिए? NH2 होना चाहिए। ठीक बेटा, देखो रिएक्शन ध्यान से देखो क्या है, क्या करोगे आप इसमें? KOH है, इथाइलिन ग्लाइकोल है, टेम्परेचर है, और यहां पर हाइड्रेजोन दे रखा है। तो क्या करो, यहां से ये नाइट्रोजन गैस बाहर चला जाएगा, नाइट्रोजन गैस बाहर चला जाएगा तो आपको ये आंसर मिलेगा, फर्स्ट आंसर। कौन सा आंसर आएगा बेटा आपके पास? First answer. देखो ये कौन सी रिएक्शन है, याद करो, वॉल्फ किश्नर रिडक्शन है बेटा ये। इसकी रिएक्शन आप पहले किससे करवाते हैं? हाइड्रेजीन से, याद करो, और फिर उसके बाद उसमें क्या ऐड करते हो? KOH, और साथ में सॉल्वेंट क्या लेते हो? इथाइलिन ग्लाइकोल विद टेम्परेचर, यही तो लेते हो बेटा। और इस प्रोसेस में आपको क्या मिलता है? यहां पर CS2 मिलता है। मैंने इस क्वेश्चन में क्या किया, ये पोर्शन आपको कंप्लीट करके दे दिया और ये आपसे पूछ लिया, तो आंसर तो CS2 ही रहेगा ना।
ये रिएक्शन कौन सा, देखो यहाँ भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है और यहाँ भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, KOH दे रखा है, कौन सा है? कैनिजारो रिएक्शन। वो भी कैसा? Cross Cannizzaro reaction. Cross Cannizzaro reaction में हमें क्या देखना है, जो मोर रिएक्टिव एल्डिहाइड है उसको ऑक्सीडाइज कर दो और जो लेस रिएक्टिव एल्डिहाइड है उसे रिड्यूस कर दो, सिंपल सा काम है। तो यहाँ पर HCHO क्या है, मोर रिएक्टिव है, तो HCHO को तो ऑक्सीडाइज करेंगे आप, और जो लेस रिएक्टिव है उसको रिड्यूस करेंगे आप। ये आंसर आएगा आपके पास। अब देखो इनमें से कौन सा आंसर आपके पास सेट बैठ रहा है। सेकंड आंसर, रिएक्शन समझ में आ गई, क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन है बेटा। Which of the following compound is not obtained by hydration of alkyne? ऐसा कौन सा यौगिक है जो एल्काइन के जलयोजन से प्राप्त नहीं हो सकता? बेटा जब आप एल्काइन का हाइड्रेशन करवाते हैं, उसमें वाटर एडिशन करवाते हैं, तो एसिटाइलिन से आपको एल्डिहाइड मिलेगा, एसिटल्डिहाइड। बाकी कोई भी एल्काइन यूज करोगे एल्डिहाइड नहीं मिलेगा, कीटोन मिलेगा। ठीक है, तो देखो कीटोन बनाया जा सकता है, कीटोन बनाया जा सकता है, ये भी बनाया जा सकता है। थर्ड ऐसा आंसर है जिसको आप नहीं बना सकते। अगर आपको थर्ड बनाना है और वो भी ये प्रोसेस है तो कभी नहीं बनेगा बेटा। देखो ध्यान से, थर्ड में कितने कार्बन है? वन टू थ्री। चलो ये मैंने थ्री कार्बन ले लिया, थ्री कार्बन ले लिया। अब इसका मुझे वाटर एडिशन करना है तो मुझे तो मार्कोनिकॉफ रूल एडिशन करना पड़ेगा बेटा, तो एल्डिहाइड तो कभी बनेगा ही नहीं। टोटोमेराइज करो इसको, कीटोन बन गया ना। तो एल्काइन से क्या ध्यान रखना है, अगर आपके पास एसिटाइलिन है, ओनली एसिटाइलिन, जिसमें वाटर एडिशन करने से एसिटल्डिहाइड बनता है, तो एसिटल्डिहाइड तो बना सकते हो ना, और यहां पूछा है not obtained, ketone बना सकते हो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कीटोन बनाने में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, कीटोन बना सकते हो आप। तो आपके पास आंसर क्या जाएगा, थर्ड। डाइबोल एच क्या करेगा, इस CN को कन्वर्ट करेगा CHO में। देख लो कौन सा आंसर आएगा, बाकी कहीं कोई चेंज नहीं करने वाला है, बाकी कहीं कोई चेंज नहीं करने वाला है। फर्स्ट आंसर ठीक। H2 palladium C double bond O का रिडक्शन करने वाला है, कुछ ये आंसर आने वाला है बेटा। Total number of products including stereoisomers, त्रिविम को शामिल करते हुए उत्पादों की संख्या। कितने प्रोडक्ट आएंगे आपके पास? 4। ठीक। Which of the following reagent would convert ketone to corresponding alkene? Ketone को एल्केन में कन्वर्ट करना है, यानी कि रिएक्शन ऐसा होना चाहिए, ये ऐसा, और ऐसा रिएक्शन तीन केस में हो सकता है। या तो आप इसमें क्लीमेंसन रिडक्शन करवा दो, या वॉल्फ किश्नर रिडक्शन करवा दो, या H I plus red phosphorus ले दो। तीन ही तो कंडीशन होती हैं। तो अब देखें यहां पर फर्स्ट नहीं आ सकता, सेकंड नहीं आ सकता, फोर्थ नहीं आ सकता, थर्ड आंसर आ जाएगा वॉल्फ किश्नर। कौन सा आंसर आ जाएगा? थर्ड आंसर आ जाएगा। बात समझ में आएगी बेटा? एल्केन, कीटोन को एल्केन में या एल्डिहाइड को एल्केन में कन्वर्ट करना है तो क्लीमेंसन रिडक्शन यूज कर सकते हो आप, वॉल्फ किश्नर रिडक्शन आप यूज कर सकते हो, H I plus red phosphorus use कर सकते हो। In which of the following reactions aldehyde और कीटोन डज not obtained? ऐसी कौन सी रिएक्शन है जहां पर एल्डिहाइड कीटोन कुछ भी नहीं बनता है? 2 डिग्री अल्कोहल को कॉपर के साथ हीट करोगे कीटोन बनेगा, बनेगा ना कीटोन, कीटोन बन गए ये तो। साइनाइड ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कीटोन बन जाएगा। क्यूमीन है बेटा, क्यूमीन से आपको जो प्रोडक्ट मिलता है फिनॉल मिलता है एक तो, और दूसरा इसमें मिलता है एसीटोन। 3 डिग्री अल्कोहल को कॉपर के साथ हीट करोगे तो आपको क्या मिलेगा? एल्कीन मिलेगा। आपके पास क्वेश्चन है in which of the following reaction aldehyde और कीटोन डज not, तो आंसर क्या आ गया आपके पास? फोर्थ आंसर आ जाएगा। ठीक है, यहां ये कीटोन बन रहा है बेटा, मिस्टेक मत कर देना इसमें। ये रिएक्शन यहां पर होने वाली है, क्या मिलेगा? साइनोहाइड्रिन, और साइनोहाइड्रिन का आप हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे, साइनोहाइड्रिन का हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे। ठीक है, तो आपको जो यहां पर आंसर मिलने वाला है वो कुछ ऐसा होगा, ये आंसर होगा। साइनोहाइड्रिन का जब आप हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो ये मिलेगा आपको। देखो ये कहां पर दिया हुआ है, फर्स्ट में दिया होगा, ठीक है। Which of the following compound gives red precipitate, लाल अवक्षेप when heated with Fehling solution? Fehling solution के साथ रेड प्रेसिपिटेट आपको बनाना है, इसका मतलब है Cu2 plus जो है वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, Cu plus में कन्वर्ट हो रहा है बेटा, तभी तो रेड प्रेसिपिटेट बनेगा। तो ये आपको देखना है। तो ये कैसे हो सकता है? जब आप इसमें एल्डिहाइड यूज करें, वो एल्डिहाइड भी कौन सा, एलिफेटिक, कौन सा, एलिफेटिक। तो बेंजीन कार्बेल्डिहाइड आप इसमें यूज नहीं कर सकते, प्रोपेनेल कर सकते हैं, प्रोपेनोन नहीं कर सकते, एसिटिक एसिड भी नहीं कर सकते। तो आपके पास आंसर कौन सा आ जाएगा बेटा, सेकंड आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? फेहलिंग सॉल्यूशन में रेड प्रेसिपिटेट तभी आने वाला है जब आपके पास एल्डिहाइड और एल्डिहाइड भी एलिफेटिक हो, एरोमेटिक नहीं होना चाहिए। आपको एक कंपाउंड दिया है C five H ten O, positive test with two four D N P, positive test, यहां पर भी पॉजिटिव है, यहां पर भी पॉजिटिव है, यहां पर भी पॉजिटिव है, यहां पर भी, सब जगह पॉजिटिव है, कोई आइडिया नहीं है। Does not give positive test with this, यानी कि आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं होना चाहिए। इसमें आयोडोफॉर्म टेस्ट है, इसने कहा है डज not, इसमें भी आयोडोफॉर्म टेस्ट है, इसमें आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं है, इसमें भी आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं है। आगे चलो, and does not give positive test with this and ammoniacal silver nitrate. Ammoniacal silver nitrate का मतलब टॉलन रिएजेंट, यहां पर भी पॉजिटिव टेस्ट नहीं होना चाहिए, तो ये इसके साथ पॉजिटिव टेस्ट देगा तो आंसर ये भी नहीं आएगा, तो आंसर कौन सा बचा बेटा, थर्ड। बात समझ में आ रही है? टू फोर डीएनपी सब में है, आयोडोफॉर्म के बेस पर फर्स्ट और सेकंड कैंसिल हो गया, थर्ड और फोर्थ को चेक करना है तो अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट में यहां टेस्ट पॉजिटिव होगा और क्वेश्चन कह रहा है डज not, तो आंसर कौन सा आ गया आपके पास, थर्ड आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर। इस रिएक्शन को जब आप कंप्लीट करेंगे तो आपको यहां पर प्रोडक्ट क्या मिलेगा बेटा, टू डिग्री अल्कोहल। क्या मिलता है, two degree. Formaldehyde plus Grignard reagent one degree alcohol, other aldehyde plus Grignard reagent two degree alcohol, ketone plus Grignard reagent three degree alcohol. यही तो रहता है बेटा। तो ये हो गया आपके पास P, और इसका ऑक्सीडेशन करना आपको, इसका क्या करना है, ऑक्सीडेशन। तो टू डिग्री अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से आपको क्या मिलता है, कीटोन मिलता है। तो आंसर आपके पास कौन सा चला जाएगा बेटा, फोर्थ। क्यू पूछा ना आपसे, what is Q.
Identify correct statement. HCHO use is used in Cannizzaro reaction, ये तो करेक्ट है। 40% एक्वस सॉल्यूशन ऑफ दिस, ये गलत है। 40% एक्वस सॉल्यूशन ऑफ फॉर्मेल्डिहाइड होना चाहिए था, ये गलत हो गया। HCHO is gas as room temperature, ये भी सही है। तो फर्स्ट और थर्ड किसमें दे रखा है? फर्स्ट और थर्ड, सेकंड आंसर आ जाएगा। सही कथन पहचानना है बेटा, करेक्ट स्टेटमेंट देखना है, ठीक है। देखें क्या प्रोडक्ट बन रहा है, प्लस ये P है आपके पास। P can show geometrical, नहीं ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करेंगे, दोनों पार्ट सेम है। P is a hydrazone, hydrogen नहीं है बेटा, ये ऑक्सिम है। क्या ये ऑक्सिम? फर्स्ट भी नहीं है, ये भी नहीं है। P is formed by addition elimination reaction, P का निर्माण योगात्मक विलोपन अभिक्रिया से होता है, बिल्कुल सही है। अगर आपने कार्बोनाइल कंपाउंड की रिएक्शन अमोनिया डेरिवेटिव के साथ करवाई है तो वहां पर कौन सा प्रोसेस आपको करना है? एडिशन एलिमिनेशन प्रोसेस करना है। एडिशन एलिमिनेशन, पहले एडिशन होगा बाद में एलिमिनेशन होगा। एलिमिनेशन होता है इसलिए यहां पर डबल बॉन्ड बनता है बेटा, ठीक। P contains one pi and two lone pair, two lone pair नहीं है बेटा P में, लोन पेयर थ्री है। लोन पेयर कितने हैं? थ्री हैं, तो आपके पास आंसर आएगा थर्ड, फोर्थ आंसर नहीं है, थर्ड आंसर आएगा, ठीक। Which reaction can be used to prepare aromatic aldehyde? Aromatic aldehyde बनना चाहिए बेटा। रोजेनमुंड रिडक्शन से बना सकते हैं क्या? देख लेते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। एरोमेटिक एल्डिहाइड के लिए आप कौन सी रिएक्शन काम में ले सकते हो? रोजेनमुंड रिडक्शन काम में ले सकते हैं। एचवीजेड रिएक्शन एरोमेटिक एल्डिहाइड बनाने के काम नहीं आती। कैनिजारो रिएक्शन एल्डिहाइड की केमिकल प्रॉपर्टी है, एल्डिहाइड का मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन नहीं है। तो आंसर कौन सा आ जाएगा आपका? फर्स्ट आंसर आ जाएगा। पीसीसी क्या करेगा? थ्री डिग्री एल, ये थ्री डिग्री है, ये टू डिग्री है, तो पीसीसी और लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड इसको वापस किसमें कन्वर्ट कर देगा, ये बी आ जाएगा। ठीक, CCl3 यहां पर है NaOH, ये लीविंग ग्रुप है। CCl3 क्या है, एक अच्छा लीविंग ग्रुप है बेटा, तो CCl3 negative plus, अब ये यहां से H plus gain करेगा तो CHCl3 plus HCOO negative. अब यहां पर NaOH है तो आप चाहो तो इसके साथ HCOONA लिख सकते हो। आंसर कौन सा आ जाएगा, थर्ड आंसर। ठीक है, यहां CCl3 negative क्या है, गुड लिविंग ग्रुप है, ये ध्यान रखना है। Alpha hydrogen atoms of aldehyde and ketone are acidic. Aldehyde और कीटोन में अल्फा हाइड्रोजन एसिडिक क्यों है, इसके बारे में आपसे क्वेश्चन है बेटा। देखें तो अब देखो, एक तो इसका इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग इफेक्ट काम कर रहा है, अगर मैं यहां से H को रिलीज भी कर देता हूं तो मुझे यहां पर एक एनाइन मिलेगा और जो रेजोनेंस के थ्रू अपने आप को क्या करेगा, स्टेबलाइज करेगा। ये दोनों रीजन हैं कि आपके पास अल्फा हाइड्रोजन कैसा है, एसिडिक नेचर का है। Strong electron withdrawing effect of carbonyl group बिल्कुल सही है। Resonance stabilization of conjugated base वो भी सही है। Both first and second, both first, दोनों फैक्टर काम कर रहे हैं। एक तो ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप भी स्ट्रांग है और दूसरा जब आप यहां से H plus को रिलीज करके कॉन्जुगेटेड बेस बनाते हैं तो वो कॉन्जुगेटेड बेस थ्रू रेजोनेंस अपने आप को स्टेबल कर लेता है। ये रिएक्शन आप देखें कौन सी रिएक्शन है, हैलोफॉर्म रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन है ये, हैलोफॉर्म रिएक्शन है। हैलोफॉर्म रिएक्शन है तो हमें सिर्फ इस पर फोकस करना है, ठीक है।
O N A plus C H C L three. देखो इनमें से कौन सा आंसर आ रहा है आपके पास, सेकंड। कौन सा आंसर आ जाएगा? सेकंड आंसर आ जाएगा। रिएक्शन समझ में आ गई, कौन सी रिएक्शन है? हैलोफॉर्म। ठीक। Which change is related to Wolff Kishner reduction? Wolff Kishner reduction में आप क्या करते हैं, C डबल बॉन्ड O को सी एस टू में कन्वर्ट करते हैं। Simple, C double bond O को सी एस टू में कन्वर्ट करते हैं। तो ऐसा कहां पर दिया बेटा? थर्ड में दिया। देखो ध्यान से, C double bond O C S two में कन्वर्ट हो रहा है। यही सेम प्रोसेस किसमें होता है? क्लीमेंसन रिडक्शन में भी यही प्रोसेस होता है। C S three C H O diluted K O H, possible number of aldol product पूछा है, एल्डोल प्रोडक्ट आपसे पूछा है बेटा, टेम्परेचर नहीं है ध्यान रखना इसमें। ये है आपके पास aldol, aldehyde plus ol, aldol, ये कायरल सेंटर है। कितने प्रोडक्ट आएंगे आपके पास? टू प्रोडक्ट आएंगे। कितने प्रोडक्ट आएंगे आपके पास? टू प्रोडक्ट आएंगे बेटा। संभावित संख्या पूछिए ना, पॉसिबल नंबर, ठीक। The reagent with which both this and this react easily, ऐसा कौन से रिएजेंट हैं जिनके साथ दोनों इजीली रिएक्ट करते हैं? दोनों। पहला आयोडोफॉर्म है, आयोडोफॉर्म में यहां पॉसिबल नहीं है। टॉलन रिएजेंट दोनों के साथ है, टॉलन रिएजेंट है। फेलिंग सॉल्यूशन है, फेलिंग सॉल्यूशन में ये नहीं आएगा, तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा? सेकंड आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? आयोडोफॉर्म टेस्ट यहां होगा, यहां नहीं होगा। फेलिंग सॉल्यूशन या बेनेडिक्ट सॉल्यूशन यहां पर तो होगा लेकिन यहां पर नहीं होगा, दोनों के साथ, बोथ। तो आंसर क्या आ जाएगा? Second, Tollens reagent.
प्रोडक्ट पूछा है बेटा आपसे, सी डबल बॉन्ड ओ में जब आप प्राइमरी अमाइन यूज करते हैं तो आपको क्या मिलता है? Schiff base. क्या मिलता है बेटा आपको? शिफ बेस मिलता है। The most suitable reagent for the following conversion. Conversion क्या है? CH2OH convert होना चाहिए CHO में। तो आप देखें यहां पर क्या है आपके पास, एक माइल्ड ऑक्सीडेशन है, क्योंकि प्राइमरी अल्कोहल में अगर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडेशन होता तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है, यहां माइल्ड ऑक्सीडेशन है, तो इनमें से आपको माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट काम में लेना है। सेकंड आंसर पीसीसी। कौन सा आंसर आ जाएगा? सेकंड आंसर आ जाएगा। इसके साथ मैंने H plus लिख दिया है बेटा, तो ये माइल्ड नहीं है, ये इसको कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर देगा बेटा। Which of the following intermediate is involved in aldol condensation? Aldol संघनन में आपको कौन सा मध्यवर्ती बनता हुआ दिखाई देता है? एल्डोल कंडेंसेशन जब होता है तो ये अल्फा हाइड्रोजन रिलीज होता है, ऐसा बनता हुआ दिखाई देता है बेटा। कौन सा आंसर आएगा आपके पास? कार्ब एनायन, कार्ब ऋणायन, ठीक। एल्डोल कंडेंसेशन कौन सी रिएक्शन हो गई ये? एल्डोल संघनन अभिक्रिया है। तो एल्डोल संघनन को हम डायरेक्ट प्रोडक्ट में कन्वर्ट करके देख लेते हैं क्या आंसर आ रहा है। डायरेक्ट प्रोडक्ट बना लेते हैं बेटा इसमें, ये प्रोडक्ट में आगे ये क्या कह रहा है, इसमें H2 निकल ऐड करेंगे, ये CHO है बेटा। इसमें जब आप H2 निकल को ऐड करेंगे तो रिडक्शन होगा, डबल बॉन्ड का भी रिडक्शन हो जाएगा और एल्डिहाइड का भी रिडक्शन हो जाएगा। डबल बॉन्ड और एल्डिहाइड दोनों को आप रिड्यूस करेंगे One two three four five, two methyl pentane one ol, two methyl pentane one ol आपके पास आंसर आ गया। बात समझ में आ गई। पहले तो क्या करवा दिया हमने, एल्डोल कंडेंसेशन, फिर आप H2 निकल लेंगे तो एल्डोल कंडेंसेशन में एल्डिहाइड और डबल बॉन्ड दोनों का आपको रिडक्शन करना है। ठीक, कौन सी रिएक्शन है बेटा ये? कैनिजारो। कौन सी रिएक्शन है ये? कैनिजारो रिएक्शन है। और कैनिजारो रिएक्शन को में आप क्या लेते हैं, एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन कर देते हैं, दूसरे मॉलिक्यूल का रिडक्शन कर देते हैं, तो डिस्प्रपोर्शनेशन, विषमानुपातन भी है ये। तो आंसर क्या जाएगा? फोर्थ आंसर क्या चला जाएगा बेटा? फोर्थ आंसर चला जाएगा आपके पास। इसका ओजोनोलाइसिस करो तो आपके पास ये ए होगा, और ए में आप OH नेगेटिव टेम्परेचर है और यहां पर अल्फा हाइड्रोजन है, तो ये जो रिएक्शन है ये कौन सी रिएक्शन हो गई? एल्डोल कंडेंसेशन। तो इसमें एल्डोल कंडेंसेशन अप्लाई कर दो। तो जब आप इसमें एल्डोल कंडेंसेशन को अप्लाई करेंगे तो कुछ ऐसा आंसर आपको मिलेगा। ये आंसर देख लो कहां पर दिया हुआ आपके पास, कहां पर दिया बेटा? ये फर्स्ट में दिया हुआ है। ठीक, इसको इसके साथ रिएक्ट करवा के हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो X जो प्रोडक्ट होगा वो एक थ्री डिग्री अल्कोहल होगा। यही तो होगा बेटा, three degree alcohol. Three degree alcohol में जब आप कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 add करेंगे तो क्या होगा? डिहाइड्रेशन। क्या हो जाएगा? डिहाइड्रेशन हो जाएगा, निर्जलीकरण हो जाएगा, डिहाइड्रेशन हो जाएगा बेटा। तो जब आप इसका डिहाइड्रेशन करेंगे तो डिहाइड्रेशन से आपके पास ये दो आंसर आएंगे, इसमें से ये आंसर मेजर होगा, ये तो होगा आपके पास वाई मेजर। देखो कहां पर है ये आंसर, फोर्थ। ठीक है, which of the following is most reactive towards nucleophile? Nucleophile के लिए कौन सा मोस्ट रिएक्टिव है ये पूछा है बेटा। ये एरोमेटिक है, ये कीटोन है, ये एरोमेटिक है, ये स-, अब देखो ये आंसर आ जाएगा, सीधा सीधा आंसर दिखाई दे रहा है ना। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, पहले एच सी एच ओ होता है, फिर R C H O aliphatic आता है, फिर आपके पास आता है एरोमेटिक। ये तो रिएक्टिविटी ऑर्डर होता है बेटा। फिर आता है कीटोन, एलिफेटिक कीटोन, और फिर आता है एरोमेटिक कीटोन। तो ये रहा, ठीक।
Which of the following has hemiacetal structure? Hemiacetal कैसे बनता है? साइक्लिक हो या कैसा भी हो, हेमी एसिटल बनाना है तो आपको यहां पर अल्कोहल लेना पड़ेगा, ड्राई HCl use करके, OH और OR, Hemy acetal. ये हेमी एसिटल तब होगा जब यहां पर एक H है, ये यहां पर R हो H हो, डजेंट मैटर, साइक्लिक भी हो सकता है, ओपन भी हो सकता है। ये स्ट्रक्चर दिमाग में फीड करो हेमी एसिटल में। फर्स्ट आंसर नहीं आएगा, सेकंड आंसर नहीं आएगा, थर्ड आंसर नहीं आएगा, फोर्थ आ जाए। देखो यहां पर देखो ये, ये देखो ये स्ट्रक्चर, कौन सा आंसर आ गया आपके पास? फोर्थ। स्ट्रक्चर दिमाग से फीड कर लो अच्छे से, ठीक है ना बेटा। इसका हाइड्रोलाइसिस हो रहा है बेटा यहां पर। जब आप इनका हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे तो आपको ए क्या मिलेगा? बोलो बोलो, बेंजल्डिहाइड। और बेंजल्डिहाइड का जब आप नाइट्रेशन करवाएंगे तो एल्डिहाइड ग्रुप कैसा होता है बेटा? मेटा डायरेक्टिंग, मेटा डायरेक्टिंग होता है। तो आपके पास जो आंसर आएगा वो कौन सा आंसर आएगा? फोर्थ आंसर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखो यहां पर ये इस पर अटैक कर रहा है और ये इसको रिलीज कर रहा है। ये तो प्रोसेस है, identify correct statement. HCl is used to increase electrophilic nature of carbonyl carbon. HCl is used to increase nucleophilic nature of this product is acetal. Product is formed by addition elimination. ये देखना है बेटा, HCl यहां क्यों यूज किया है? देखो अगर आप एनसीईआरटी को अच्छे से पढ़ते हैं तो आपको दो जगह आपको रिएक्शन साफ साफ दिखाई देगी। अगर आपके पास एल्डिहाइड कीटोन के साथ अल्कोहल है तो अल्कोहल एक स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल नहीं है, वीक न्यूक्लियोफाइल हम कहेंगे इसको। तो वीक न्यूक्लियोफाइल है तो हम न्यूक्लियोफिलिसिटी तो इंक्रीज यहां नहीं कर पा रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, एसिडिक मीडियम यूज करेंगे। दूसरा एसिडिक मीडियम आप कहां पर यूज करते हैं, अमोनिया डेरिवेटिव में। अमोनिया डेरिवेटिव है तो ये भी वीक न्यूक्लियोफाइल है, तो वहां भी हम कौन सा मीडियम यूज करते हैं, एसिडिक मीडियम यूज करते हैं। तो एसिडिक मीडियम यूज करने का बेनिफिट क्या हुआ, एसिडिक मीडियम यूज करने का बेनिफिट क्या होगा, जरा ये देख लेते हैं हम।
एस प्रोटोनेशन हो गया। प्रोटोनेशन होने से ये जो कार्बोनाइल कार्बन है इसका इलेक्ट्रोफिलिक स्ट्रेंथ इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन यहां शिफ्ट होने की टेंडेंसी रखते हैं। ये जो पाई बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन है ऑक्सीजन की साइड में शिफ्ट होने की टेंडेंसी रखते हैं, तो कार्बोनाइल कार्बन का इलेक्ट्रोफिलिक नेचर इंक्रीज हो जाता है, कार्बोनिल कार्बन की इलेक्ट्रॉन स्नेहिता बढ़ जाती है। तो HCl is used to increase electrophilic nature of carbonyl carbon. दो जगह यूज करते हो, अमोनिया डेरिवेटिव में और दूसरा यहां पर। ठीक है बेटा, ये एडिशन एलिमिनेशन नहीं है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। ये रिएक्शन कौन सी है? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, एसिटल नहीं बना प्रोडक्ट ये। Which of the following compound on treatment with sodium borohydride give a product that will give positive iodoform test? चलो देखते हैं। सोडियम बोरोहाइड्राइड रिड्यूसिंग एजेंट है, तो फर्स्ट में आपको क्या मिलेगा? ये फर्स्ट में मिलेगा क्या? That will give positive iodoform test. Product जो प्रोडक्ट है उसमें पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट होना चाहिए, तो इसमें तो टेस्ट नेगेटिव टेस्ट लग रहा है। सेकंड ऑप्शन की बात करें, C S three C H two C H O H C S three, इसमें पॉजिटिव टेस्ट लग रहा है बेटा। ठीक है, थर्ड ऑप्शन की बात करें, थर्ड ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन में नहीं आएगा। फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो फोर्थ में भी नहीं आएगा। तो आंसर कौन सा आ गया आपके पास? सेकंड आंसर आ गया। आंसर कौन सा आ जाएगा? सेकंड। क्वेश्चन समझ में आ रहा है? कौन से यौगिक की सोडियम बोरोहाइड्राइड के साथ क्रिया करवाओगे और क्रिया से जो प्रोडक्ट बनेगा वो धनात्मक आयोडोफॉर्म परीक्षण देगा, तो ये दे रहा ना, ये देखो पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा ये सेकंड आंसर। ये कंडीशन ट्रिपल बॉन्ड को किसमें कन्वर्ट करती है बेटा? हम्म, सिस एल्कीन में। और COCl को किसमें कन्वर्ट करती है? CHO में। ठीक है, ये, ये तो कंडीशन है। अब ये आपको इसके अंदर देखना है कौन सा आंसर आ रहा है। फर्स्ट, फर्स्ट ही तो आ रहा है। सिस बनना चाहिए और एल्डिहाइड बनना चाहिए। Which of the following compound reacts with Tollens reagent? React करता है, does not give silver mirror test, यानी कि आपको ऐसा देखना है जिसमें ये रिएक्शन नहीं होती है।
अगर ऐसा ही रह जाए तो सिल्वर मिरर टेस्ट नहीं हुआ बेटा। तो यहां पर सिल्वर मिरर टेस्ट होगा। ध्यान से पढ़ना, रिएक्ट होना चाहिए पहले तो रिएक्ट होना चाहिए, ठीक है। तो ये रिएक्ट भी करता और सिल्वर मिरर टेस्ट भी देता है। ये तो रिएक्ट ही नहीं करता ना, कि टॉन टॉलेन रिएजेंट से रिएक्ट नहीं करेगा, ये वैसे ही गलत हो गया। ये, ये रिएक्ट ही नहीं करेगा। अब इसकी बात करें, ये करेगा बेटा, रिएक्ट करेगा। देखो फोर्थ ऑप्शन, यहां पर सिल्वर का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस वन है और यहां पर भी सिल्वर का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस वन है, तो सिल्वर का रिडक्शन ही नहीं हुआ, और जब तक रिडक्शन नहीं होगा तब तक हम उसे टॉलेन रिएक्शन रिएजेंट से रिएक्शन तो बोल सकते हैं, लेकिन सिल्वर मिरर टेस्ट नहीं बोल सकते हैं। तो आंसर कौन सा आ जाएगा बेटा? फोर्थ। क्वेश्चन देखो ध्यान से, स्टूडेंट गड़बड़ कर सकते हैं इस क्वेश्चन के अंदर। पहले तो है रिएक्शन होनी चाहिए, लेकिन वो सिल्वर मिरर टेस्ट नहीं होना चाहिए। आंसर क्या आएगा? Fourth. Oxime of which compound can show geometrical isomerism? बेटा ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म तभी पॉसिबल है जब आपके पास ये दो दोनों पार्ट हैं, ये डिफरेंट हो। ये कैसे हो? डिफरेंट हो। तो फर्स्ट में पॉसिबल नहीं है, सेकंड में पॉसिबल है, ये देखो दोनों डिफरेंट हैं तो जीआई पॉसिबल है इसके अंदर। थर्ड में दोनों सेम है, पॉसिबल नहीं है, देखो दोनों सेम है, पॉसिबल नहीं है जीआई। फोर्थ में भी पॉसिबल नहीं है, दोनों सेम है, पॉसिबल नहीं है। तो आंसर कौन सा चला जाएगा? सेकंड चला जाएगा बेटा, ठीक है।
तो मैं उम्मीद करता हूं अगर आपको पेपर में कहीं कोई डाउट रह गया था तो आपका वो डाउट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फिर भी आपको लगता है डाउट है तो आप वीडियो को और अच्छे से आप बेटा चेक करें, अच्छे से देखें वीडियो को, क्वेश्चन का सॉल्यूशन अच्छे से देखें। कई बार हम क्या करते हैं एग्जाम में जल्दबाजी की वजह से क्वेश्चन को ढंग से नहीं पढ़ते हैं। जब क्वेश्चन को रॉन्ग आप तरीके से पढ़ेंगे तो आपका आंसर गलत हो सकता है। ठीक है, थैंक यू, जय CLC, best of luck. Next चलें बेटा। Oxime of which compound can show geometrical isomerism. अब देखो ऑक्सिम ऐसा होता है, इसको कहते हैं ऑक्सिम। ये जीआई उसी केस में शो करेगा जब यहां पर और यहां पर ग्रुप कैसे होंगे, डिफरेंट होंगे। ग्रुप कैसे होंगे, डिफरेंट होंगे। ये ग्रुप डिफरेंट है तो ऑक्सिम जीआई शो करेगा, अदरवाइज शो नहीं करेगा। तो ये डिफरेंट देखने हैं। फर्स्ट में देखें दोनों जगह, ये फर्स्ट ऑप्शन आपके पास, फर्स्ट ऑप्शन का ऑक्सिम, सेकंड ऑप्शन का ऑक्सिम, थर्ड ऑप्शन का ऑक्सिम, फोर्थ ऑप्शन का ऑक्सिम। ये दोनों सेम है, डिफरेंट होने चाहिए। ये आंसर नहीं हो सकता, ये आंसर नहीं हो सकता, ये आंसर नहीं हो सकता। आंसर कौन सा जाएगा आपके पास बेटा, सेकंड। बात समझ में आ रही है? दोनों डिफरेंट होंगे तो ऑक्सिम जीआई शो करेगा, अदरवाइज जीआई शो नहीं करेगा बेटा। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं इस पेपर में अगर आपको कहीं कोई डाउट रहा होगा तो ये वीडियो सॉल्यूशन देखने के बाद आपका वो डाउट क्लियर हो गया होगा। ठीक है बेटा, thank you, best of luck आपके अगले Bio-Chem डीटीएस के लिए।